हम लोग क्या क्या देख लिए हैं? कैपिटलिज्म, उदारवाद देख लिए, समाजवाद, गांधीवाद देख लिए, और उसमें छुपा हुआ बहुत सारा वाद देख लिए, बहुल संस्कृतिवाद, नव उदारवाद, फलाना ढिमकानावाद, है ना। अब आ जाइए फैसिज्म, है ना, फासीवाद। जैसे पूछ पूछ लिया करिए, वो पढ़ते पढ़ते भी सेटल होगा। अब एक ही चीज से देखो, कुछ चीज में जो सबसे पहला आइडिया है उसको तो फिक्स कर लो। अब जैसे उदारवाद मान ले पढ़ रहे हैं, ठीक है, अब उदारवाद और न उदारवाद दोनों में एक जैसा है, तो अब इसको सोचोगे कि कंफ्यूजन हो रहा है तो थोड़ा ठीक नहीं है। हाँ, तो उसको दिमाग में बैठाओ ना एकदम, जहां से कुछ ओवरलैपिंग हो। अब जैसे मान लो गांधी जी में कंफ्यूजन हुआ होगा, गांधी जी थोड़े थे भी, हाँ, मतलब कहना नहीं चाहिए बट कुछ तो थे भी, क्योंकि एकदम से देखो संसदीय प्रणाली के बिना कैसे चलाओगे, लोकतंत्र के बिना चलाओगे कैसे? और जैसे ही आप बात करोगे कि हम गांव का समूह बना देंगे तो लोग कह देंगे एनार्की हो जाएगा <laughs> है ना, हर तरह के ऑर्गेनाइजेशन हो जाएंगे, ठीक है। तो ऐसी चीजों को कुछ तो जिंदगी में कुछ अवॉइड भी करना होगा, ये भी बात है। लेकिन मूल चीज क्या है? आध्यात्मिक विचारधारा है, सत्य अहिंसा, ये जैसे ही इसको पकड़ोगे तो क्लियर हो जाएगा। अब उसका कंफ्यूजन कार्ल मार्क्स है, कितना कंफ्यूजन तो क्रिएट हमने करवाया और उसको फिर सेटल करवाया, इसीलिए ना कि वो हमेशा के लिए बंद हो जाए, तो फिर भी हो रहा है तो ठीक नहीं है क्या? तो जहां दिक्कत हो बोला करो, ठीक है, हाँ ले आना, क्लास के बाद भी बैठ सकते हो, क्लास में पूछो। और एकदम सुपर क्लियर कट टाइप का चीज आपको दिया गया है, हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ, जिसको आपको अच्छे से उसको करना है। अब ये एक टर्म है फैसिज्म, है ना, ये फैसियो शब्द से बना है, फैसियो इसका मतलब होता है लकड़ी का गट्ठर, है, जो लाल कुंदे से या डोरी से बंधा हो। और जैसे जो आप लोग जब बनोगे, आईएएस बनोगे, तो अब एक लाठी टाइप का, अब तो वो नहीं होता लकड़ी वाला, प्राचीन काल में होता था, फैसियो होता था पहले। जो भी दंड नायक, महानायक, ये सब जो होते हैं, ऐसे लोगों के पीछे से आपका भी पूरा ड्रेस व्रेस पहन के एकदम लाल होगा, यहाँ पे लिखा होगा जिलाधिकारी का आदेश पाल लिखा होगा, यहाँ पे इतना बड़ा बिल्ला लगाया होगा उसका, पीछे एक फैसियो, एक डंडा वो लेके चलेगा, है ना। तो फैसियो शब्द का मतलब होता है लकड़ी का गट्ठर।
ये यूरोप में जितने मैजिस्ट्रेट के पावर रखने वाले होते थे, मैजिस्ट्रियल पावर रखने वाले अथॉरिटीज, वो इसको लेके चलते थे। तो माना जाता था ये कोई पावरफुल व्यक्ति है, दंडनायक, वो लाठी देख के ही वो हो जाओ। जैसे न्यायाधीश आता है ना, तो भाई पीठ दिखाओ, आंख में नहीं डाल सकते हो, अच्छा यही न्यायाधीश है, जा रहा है, पीठ दिखाना है, मतलब उसको एक रेस्पेक्ट देने का, अथॉरिटी का एक समझ है। यहीं से एक शब्द की शुरुआत हुई जिसका नाम फासीवाद है। ठीक है, अब ये है क्या? ये एक विचारधारा है, इसमें कोई एक ही व्यक्ति, एक ही व्यक्ति का सोच है, नाम है, ऐसा कोई समझा नहीं जाना चाहिए। हालांकि एक व्यक्ति का इम्पैक्ट इसमें बहुत ज़्यादा है, उसका नाम है मुसोलिनी। लेकिन हिटलर भी बगल में ही है, उसने भी इसको दिया है अपना नाजी पार्टी वार्टी बना करके, उसने भी अपने चीज़ों को किया है। ठीक है, ये विचारधारा जब उत्पन्न हुई, अगर हम देखेंगे तो ऑलमोस्ट मतलब 1893 देख लें, यहाँ से लेके 1945 के बीच में, ठीक है। हिटलर के यहाँ आ जाएंगे तो 1889 से लेकर 1945 के बीच में इटली, ठीक है, फासिस्ट नेचर की ये समझबूझ थी। और मुसोलिनी और हिटलर जैसे लोगों का इन्फ्लुएंस हुआ। अब हमें फ्लैशबैक में कहानी को वापस लेके जाना है। ये जमाना क्या है, आपको हमने बताया था जब 1850 के आसपास यूरोप में पूंजीवाद का प्रभाव बढ़ चुका था। कार्ल मार्क्स भी जन्म ले लिया है 1818 में, जवान हो चुका है, किताब उताब लिख दिया है। 1850-60 तक बहुत कुछ आ गया। Eighteen Brumaire of Louis Bonaparte, philosophy of right, Das Kapital, बहुत सारा कुछ आ चुका है। तो वो पूंजीवाद के विरुद्ध में अपनी बातें भी कह रहा है। यानी अगर इस जमाने की बात करें, इन जमाने की, तो यहाँ पर दो तरह की विचारधारा का प्रभाव और उसकी कमियों को देखना हम प्रारंभ कर चुके थे। क्या क्या? पूंजीवाद, ठीक है, फिर इसके लिए बैकफायर करके मार्क्सवाद, ठीक है। अब देखिए भाई, अब जर्मनी, हालांकि इसका संबंध हिट मुसोलिनी से अधिक है, हम इसकी बात करें बगल में ही, ये एक व्यक्ति था जो एक भाई इसके अधिकारी सिविल सर्वेंट थे, इसके पिता सिविल सर्वेंट थे जर्मनी में, civil services qualify किए थे, फैसियो लेके उनके भी पीछे चलता होगा उसके जैसा। वो व्यक्ति बड़े वैसे हुए। फिर उन्होंने, और ये जो हिटलर था ये वेवेरियन जाति का था, वेवेरिया का इम्पैक्ट था, ठीक है। और यहूदी लोग और मार्क्सिस्ट लोग का कंट्रोल इकोनॉमी पे बढ़ता जा रहा था। मतलब जर्मनी में एक पद होता है क्लर्क, जर्मनी में जो डीएम, जर्मनी और फ्रांस में जैसे जो डीएम का पद है आपके यहाँ, उसको वहाँ कहते हैं प्रीफेक्ट, प्रीफेक्ट। और जिला को कहते हैं डिपार्टमेंट, ठीक है। और जो डिपार्टमेंट आप जानते हैं यानी विभाग, उसको फ्रांस जर्मनी में कहते हैं डायरेक्शन, ठीक है। इस तरह का अप्रोच है। तो <clears throat> फैसियो लेके चल के और जो दंड नायक का जो कल्चर होता है उससे पला बढ़ा एक बच्चा। उसके पिता जॉब से रिटायर हुए, उसके बाद वो भी बड़ा जिजीविषा वाले थे, उन्होंने फार्म खरीदा और हाँ, रहने लगा वहाँ पे। तो उसका थोड़ा आना जाना ऑस्ट्रिया, वियना ये सब में भी रहता था और म्यूनिक फाइनली बहुत ज़्यादा उसको इन्फ्लुएंस किया, पढ़ाई लिखाई से लेकर पिताजी के ट्रांसफ़र, और यूरोप की बाउंड्री खुली हुई है यहाँ पे। तो जो <clears throat> यूरोप हिटलर ने देखा उसमें क्या हो रहा था, अर्थव्यवस्था पर दो लोगों का प्रभाव बढ़ता जा रहा था, ठीक है। किसका किसका? एक तो जो मार्क्सवादी सोच के थे और इस सोच के यहूदी बहुत होते जा रहे थे, ध्यान दीजिएगा, यहूदी। और प्रीफेक्ट और क्लर्क जैसे पदों पर इनके पोस्टिंग्स जो हैं वो होते थे पहले, ठीक है। तो सारा इकोनॉमिक एक्टिविटीज और तमाम चीजें इनके हाथ में थी और ये नॉन वेवेरियन थे, ये वेवेरिया के नहीं थे। तो अब हिटलर ने एक अपना, हालांकि बहुत अच्छा विचारधारा नहीं है, उसने अपना बताया कि भाई जर्मन जो हैं वो अलग रेस के हैं, है ना, बेवेरियाई बहुत अच्छे रेस के होते हैं, इसको कहते हैं रेसिज्म, ठीक है। जाति, प्रजाति, धर्म, इन सब के आधार पे कोई विचारधारा नहीं बनानी चाहिए, बट वो बनाना शुरू किया। और उसने एग्जाम्पल दिया भारत का, भारत जैसे चीजों का, कि सबसे बेहतरीन रेस के थे कौन थे, वो आर्यन थे। आर्यन बर्बाद हो गए, क्यों? क्योंकि ये कभी ध्यान नहीं रखते, किसी से शादी कर लेते हैं, किसी से भी मिल जाते हैं। भारत में क्या है, मिलाने की संस्कृति है। तो बाकी बहुत घटिया घटिया नस्ल के लोग, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये हिटलर कह रहा है, घटिया नस्ल के लोग भारत में आते गए बाहर से और इस नस्ल को बिगाड़ के रख दिया, जबकि इसका ब्लड में बहुत समझबूझ था, यही सबसे ज्ञानी था, इसलिए ये पूरे विश्व पे राज करता था। हमारी एंशिएंट INDIA में कितनी, देखो गुप्ता पीरियड, तो क्या है भाई, किताबें हमारी देखे, क्लासिकल किताबें, एक पर एक। अब सेंचुरी बीसी में जाओ, कौटिल्य का अर्थशास्त्र पॉलिटिकल साइंस का क्लासिकल किताब है, गवर्नेंस कैसे चलाएं, है ना। कामसूत्रा वात्स्यायन का गुप्ता पीरियड में, वो कोई सेक्सुअल प्लेजर के लिए किताब नहीं है, कैसे नैतिक समाज बनाएं इसके लिए लिखी हुई किताब है, बहुत ही अच्छी। तो जबरदस्त तरीके का हमारा background, Gupta period golden period था, सोने की चिड़िया भारत को कहा जाता था। तो सोने की चिड़िया आज अगर अमेरिका है तो उसके लिए ज्ञान भी है, समझदारी है, काम कैसे करता है, गवर्नेंस कैसे है, शिक्षा कैसे चला रहा है, ये सब जरूरी है। इन तमाम चीज़ों से युक्त था। तो ये आर्यंस बर्बाद हो गए, ऐसे ही जर्मनी बर्बाद हो जाएगा अगर यहूदी मिलते रहें या ऐसा करते। इस यहीं से ना उसके दिमाग में एंटी जियो है ना, जीविस जो लोग थे उनके विरुद्ध दिमाग में बातें आनी शुरू हुई। धीरे धीरे उसको लगा कि नहीं अब बहुत हो गया, अब हमें क्या है, पॉलिटिकल पार्टी बनाना पड़ेगा, राजनीति में हमें जाना पड़ेगा। ये कब हुआ? क्योंकि वो सेना में भर्ती हो गया था, शाही सेना में, ठीक है। एक दिन लोकतंत्र का आंदोलन होते होते ऐसा हुआ कि अब राजशाही नहीं होगी, चांसलर होगा, 1818 के आसपास। और उसने फिर विचार बनाया कि नहीं अब हमें पार्टी पॉलिटिक्स और उसमें जाना पड़ेगा, और युद्ध वुद्ध लड़ता था अपना। लेकिन धीरे धीरे प्रजातिवाद या एक जाति के प्रति या मार्क्सिस्ट के प्रति उसके माइंड में निगेटिव आइडिया इसी से आया, क्योंकि मार्क्सवाद के नाम पर ये यहूदी क्या कर रहे हैं, इकोनॉमी पर कब्जा करते जा रहे हैं, ठीक है। और अगर इन्हें हम इस कब्जे से नहीं बचाए तो जर्मनी बर्बाद हो जाएगी। ये अप्रोच उसके तरफ से था। अब अगल बगल के भाइयों से आवाज़ आ रही थी, मुसोलिनी के तरफ से भी चीज़ें ऐसी ही कुछ कुछ बगल में हो रही थी। तो ये एक, एक मतलब क्या होता है ना, एक हवा बहती है। आज जैसे जो राजनीति का प्रभाव है वो एक हवा बह रही है, पूरी दुनिया में बह रही है, यहीं पे नहीं। अगर आप देखिए एंजेला मर्कल दक्षिणपंथी पार्टियों से हैं, चौदह साल से ज़्यादा राज हो गया करते हुए, दो हज़ार पाँच से चांसलर हट ही नहीं रही है, है ना। आज से थोड़ी है, हम कहाँ हैं बीस में, चौदह साल कुछ दिन हो गए हैं, है ना। और फिर होंगे ना आगे ही चलते चलते चली जाए, चार चार साल में चुनाव होता है। तो अभी फिर इक्कीस बाईस में इलेक्शन होगा, फिर पता चला एंजेला मर्केल ले देकर वो वही है ना। तो हिटलर तो बारह साल था चांसलर, हिटलर तो बारह साल ही शासन कर पाए, तैंतीस से लेके आगे फोर्टी फाइव तक जो है मरने तक। और उसके बाद आप देख लीजिए ऐसा। तो क्या दक्षिणपंथी पार्टी है जिसका प्रभाव है। अब देखिए Britain, Boris Johnson, Conservative Party, Bharatiya Janata Party, Republican Party, Australia की पार्टी, पूरे दुनिया में ना हवाएं चल रही हैं।
अब ये हवाएं ऐसी चल रही हैं तो कुछ वजह है। आज मार्केट फोर्सेस का प्रभाव है और ये पार्टियां फ्री मार्केट इकोनॉमी में फेथ करती हैं। टेररिज्म और कुछ चीज़ों के वजह से कुछ बातें ऐसी हुई कि इस पार्टी ने एक खास कम्युनिटी के अगेंस्ट में कुछ चीज़ों को उठा लिया। अब उठा नाइन इलेवन की घटना, सेवन सेवन की घटना, छब्बीस ग्यारह की घटना, इसके पीछे का एक कारण है। हर जगह उसी तरह का अप्रोच बन गया, लोगों का फेथ आ गया कि हाँ मतलब अगर ऐसा नहीं करोगे तो ज़िंदगी जीना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो फंडामेंटलिज्म के वजह से भी ये सब चीज़ें हुई। ऐसी कई चीज़ें हैं इनके पीछे जिस आज एक तरह से एक खास धारा में हम बह रहे हैं। इसका ये मतलब नहीं कि वामपंथ बेकार है, इसका ये मतलब नहीं कि मार्क्सवाद बेकार है, इसका ये मतलब नहीं कि गांधीवाद का कोई मतलब ही नहीं है। आप पढ़ इसीलिए रहे हैं ताकि आप सिचुएशन को ठीक से एनालाइज कर पाएं कि इस पे चलोगे तो क्या-क्या हो सकता है, इस पे चलोगे तो क्या नहीं होगा। हो सकता है कि 20 साल के बाद की जो दुनिया होगी उसमें नवीन दक्षिण पंथ या दक्षिण पंथ का प्रभाव ही ना रहे, फिर से मार्क्सिस्ट अप्रोच बहुत बढ़ जाए। कौन जानता है, इकोनॉमी क्रैश करने लगे, मार्केट फ्लॉप होने लगे, तो कार्ल मार्क्स तो बोला कि एक दिन आओगे घूम के हमारे ही पास, अंत में हम ही मिलेंगे। या फिर मान लो वेलफेयर इकोनॉमी से हम थक जाएं, जैसे थकना शुरू कर दिया है नॉर्वे, स्वीडन, ऐसे देश जो एकदम सब लोग सफल हो जाएं, अकेलापन खाने लगे, परेशान हो जाएं, टीवी कंप्यूटर सब हो जाए, लोग ना रहें। यहाँ तो गरीबी के नाम पे कुछ लोग भी मिलते हैं, जो मानववादी चीज कुछ तो अप्रोच आ जाता है ऐसा। उस वजह से भी चीजें अगर बदलनी शुरू, maybe twenty years, maybe fifty years, maybe hundred years, तो फिर से मार्क्सवाद का इम्पैक्ट शुरू हो जाएगा। तो ये युग है ऑलमोस्ट सेकेंड वर्ल्ड वॉर तक जब इसका इम्पैक्ट रहा, इसका कुछ बेसिक ऐसा जगह है। अब इस जमाने में जो इस विचारधारा का मूल मंत्र सब है वो चार पांच है जिस पे हमें बहुत ध्यान देना है, ठीक है। और जो प्रोपोजिशन फासीवादी विचारधारा को बढ़ाने वाले मुसोलिनी के द्वारा इसको बहुत किया गया वो क्या है, एक तो पहले जैसे लिबरल पैराडाइम से हम चलेंगे, उदारवादी सोच से चलेंगे, तो क्या तर्क पे बहुत बात किया गया है, रेशनैलिटी पे बहुत बात किया गया है। ये क्या है, एंटी रेशनैलिटी है, तर्क बुद्धि पर नियंत्रण या इसका विरोध। मतलब जो फाउंडेशन है, अगर हम ऐसा कहें कि फासीवादी विचारधारा का दार्शनिक आधार क्या है, इसको अगर बना लें कि इसका सोच क्या है, दार्शनिक आधार इसका क्या है? तो ये तर्क शक्ति के विरुद्ध है, ठीक है। अब देखिए इसको समझिए, इसके पीछे की भावना ये है, पीछे का सोच ये है कि देखो भाई सब कुछ तर्क से नहीं होगा, कुछ चीज भावना से होती है। आप तर्क से तैयारी कर रहे हो, तर्क से इतना सुबह में उठ के आए हो क्या? पढ़ना चाहिए, पढ़ने से अच्छा होता है। <laughs> अरे फेल कर जाओगे, लाइफ बर्बाद हो जाएगा। कुछ निगेटिव इमोशंस भी है, कुछ पॉजिटिव इमोशंस भी है। आईएएस बन जाओगे तो क्या हो सकता है? तो थोड़ा तबीयत खराब भी है तो भी पढ़ रहे हैं, टिफिन भी खा रहे हैं तो भी पढ़ रहे हैं, है ना। कुछ गड़बड़ भी हुआ तो भी चलो जी, पैसा है नहीं है, मन सोने का है, छोड़कर emotions are more important than logic. ये सोच बनाना है, विचारधारा है, साइकोलॉजी है इसके पीछे कि इमोशंस जो होते हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इमोशंस, अब आपको पढ़ना ही है, भावनाएँ, भावनाएँ कमाल की होती हैं, दिमाग के ऊपर लेयर हो जाता है इनका, और उसके बाद जो ये करती हैं वो करते हैं। जैसे अगर हम लोग एथिक्स में पढ़ें तो अनएथिकल प्रैक्टिसेस के लिए क्या है भाई, sight, sound, smell, touch and taste, ये सेंसेस हैं। यही सेंसेस मनुष्य अच्छे बुरे कर्म कराती है, ठीक है। इसी के आधार पे हम चीज़ों को देखते हैं। तो ये सोच है इसके पीछे में कि देखो भाई, कोई बड़ा काम, बड़े लक्ष्य की प्राप्ति किससे होगी? भावना से। बड़े लक्ष्य की प्राप्ति यहां से होगी, यहां से नहीं होगी, तर्क से नहीं होगी। जैसे कैसे आज राष्ट्रवाद चल रहा है, भारत माता की जय। अब किसी को उसको मतलब हो चाहे नहीं हो, इमोशंस का प्रभाव, इमोशंस, इमोशंस। यहां पे क्या करता था, जर्मनी फर्स्ट, ठीक है, जर्मनी सबसे पहले, active Germany, pro Germany, Germany को जीतना ही पड़ेगा। तो कभी पोलैंड पे अटैक, कभी उधर, कभी कभी उधर, कभी इसका लूट लें, विस्तारवादी सोच इसी से वो ठीक है, खराबी भी आएगी, लेकिन जो अप्रोच है वो अप्रोच डेवलप कैसे होता है? इमोशंस को बढ़ाने से। और इमोशंस लक्ष्य प्राप्ति के लिए इंपॉर्टेंट होता भी है, इसके बिना बड़े लक्ष्य प्राप्त नहीं हो सकते। आप सिर्फ दिमाग लगाते रहोगे कि हम दिमाग लगाएंगे, I can understand each and everything, fail कर जाओगे यूपीएससी में। कुछ चीजें समझ में नहीं आएंगी, भावना में रट जाना है, चलो जी पास करना है, पढ़ना ही है, कोई रट के दे देना। उन्होंने कहा ना कंफ्यूजन होता है, कुछ कंफ्यूजन को भी रोक देना है, कब नहीं करना है कंफ्यूजन, चलो इतने ही बात जानना है, इतने से ज्यादा जानना नहीं, हमें बाबा नहीं बनना है, एग्जाम पास करना है, दैट्स ऑल, ठीक है। तो ये अप्रोच लेना पड़ेगा, यही लेके मुसोलिनी समझाए, लोग समझ गए, ठीक है, तो हो जाएगा। अब इसी से निकलना शुरू हो जाएगा।
सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, है ना, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। देखो फिट बनो वरना फेंक दिए जाओगे, ये भी एक तरह की इमोशंस है। अस्तित्ववादी विचारधारा, ठीक है, अस्तित्व, अस्तित्व के लिए प्रबलता, है ना, reinforcement for the identity, existence, कि हमें अपने आप को एग्जिस्ट करना है, रहना है। अब जर्मनी के बैकग्राउंड में जाओगे तो यहूदी को हटाना है, वरना एग्जिस्ट नहीं रहने देंगे वेबेरियन को, जिसका वो था उनको रहने नहीं देंगे, वेबेरियन प्रजाति के लोगों को, और ये ज्यूइश ये जीने नहीं देंगे, इनको भगाना है। तो भगाया, कैंप वैम्प खोला, अच्छा नहीं था, मानव अधिकार के विरुद्ध में काम किया, लेकिन विचारधारा जो बनी उसके पीछे वो क्या थी, तो ये ये थी। इसी तरीके से मुसोलिनी के तरफ से भी ऐसी ही चीजें हुई कि अगर हमें आगे बढ़ना है, हाँ, इटली को महान इटली बनाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सरवाइव करना पड़ेगा, अपने अस्तित्व के लिए काम करना पड़ेगा और इसके लिए सशक्तता से लगना पड़ेगा। ये इसके पीछे की सोच है, पीछे की विचारधारा है। इसमें कुछ परंपरावाद है, है ना, ट्रेडिशन, ट्रेडिशन कल्चर के चीजों को भी इसमें बल देगा। परंपरा, परंपरावाद पर बल दिया, संस्कृति, कल्चरलिज्म जो है उस वाद पर बल दिया कि अपने ट्रेडिशन को समझिए, अपनी पुरानी चीजों को जानिए, ठीक है। और अभी भारत में भी ये हो रहा है खूब सारा। हम लोग भारत में रिफॉर्म की जो प्रक्रिया चल रही है, आज की जो राजनीति आप देखते हैं, उस रिफॉर्म में कल्चरल रिफॉर्म भी शामिल है। एयरपोर्ट में लैंड करोगे टर्मिनल थ्री में अभी, तो एक बड़ा सा शंख बनाया गया है, शंख ऐसे ऐसे घूमता है, शंख। शंख क्यों लगाया है वहां पे? कल्चर INDIA में आते ही जानो ये INDIA का ये अप्रोच है, ठीक है। इतने शहर आप देखें, <clears throat> शहर की पेंटिंग की गई, कल्चरल पेंटिंग की गई, ट्रेडिशन, कल्चर, शहरों के नाम बदलना, ठीक है, प्रयागराज, ऐसा सिर्फ रिलीजन के उस पे नहीं उसको देखना है। एक ये है अपने ट्रेडिशन, अपनी चीजों, अपनी चीजों पे ध्यान देना, और कुछ हद तक ठीक भी है। आप देखिए, आप इमेजिन करिए कि 50-60 के दशक में कोई किसान था, 60-70 के दशक में मान लो कोई किसान था जो खेती बाड़ी का काम कर रहा था, इस जमाने में, इस जमाने में अगर ये गोबर से या बाकी जो कचरे थे या ईख जो था उसको वेस्ट से अगर यह उर्वरक अगर अपना डालता तो इसको क्या बोलते हैं? देहाती है, पिछड़ा है, देहाती है, खराब है, इसीलिए इसका नरक हो रहा है जिंदगी, यही कहा जाता था। और क्या हम लोग किए? पश्चिमी सभ्यता का नकल किए। गांधी जी मना कर रहे थे मत करो औद्योगिकरण आवश्यकता से ज्यादा, चूंकि अनैतिक होगा, वो अध्यात्मवादी विचारधारा के आधार पर मना करे थे, हमने नकल, अंधानुकरण, भाई केमिकल फैक्ट्री, केमिकल फैक्ट्री, फिर क्या वो यूरिया, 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 कितना मजा आया। पहले के लोगों से पूछिएगा कैंसर कितने लोगों का सुनते थे, आज तो घर घर में क्या साहब उनका तीन महीने पहले पता चला जा नहीं है, एक्सपायर हो गए। कैंसर ऐसा लगता है कि सर्दी खांसी जुकाम टाइप का डिजीज है। कौन लिया है, किसने दिया है? सबसे ज्यादा ग्रीन रिवॉल्यूशन किसके लेटर सेवेंटीज अर्ली एटीज किधर हुआ? पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश। किधर कैंसर पाया जाता है? कैंसर बेल्ट किधर है? पंजाब, हरियाणा और यही पश्चिमी उत्तर प्रदेश। पंजाब में ट्रेन चलती है, कैंसर ट्रेन। पंजाब के जिले जिले में कैंसर के हॉस्पिटल खुल रहे हैं, हर जगह कैंसर का प्रोजेक्ट चल रहा होगा। दांत टूटा हुआ होगा, यहां से पश्चिम चलोगे दांत टूटना शुरू हो जाएगा लोगों का, दांत ही नहीं है। जैसे ही चंडीगढ़ जाओगे ना तो देखो इतना डेंटिस्ट क्यों है यार, सबका दांत ही खराब है। दिल्ली में खोजो इतना नहीं मिलेगा, पहाड़ पे चले जाओ उत्तराखंड, एक डेंटिस्ट मिल जाए तो हमें बताना। पिथौरागढ़ चले जाओ, चलो मसूरी ही चले जाओ, जाके खोज के वहां पे रिसर्च करके बताओ कितना डेंटिस्ट है। चंडीगढ़ उतरो, सबके पास लैम्बोर्गिनी और सनी पाजी का घर है, अमीर लोगों का है ना, बड़ी बड़ी गाड़ियां, हाई फाई, लेकिन दांत टूटा हुआ। क्यों? सल्फर की मात्रा बढ़ती चली जा रही है, पानी, दांत ही खत्म। इतना केमिकल, इतनी केमिकल फैक्ट्रीज, इतनी चीजें की हमने, किसने करवाया? अगर आप अंधानुकरण नहीं करते, बड़े बड़े उद्योग नहीं लगाते, अब वाद से जोड़ो तो ये नहीं कि नेहरू जी ने करा दिया, व्यक्ति से मत जोड़ो, समाजवादी विचारधारा और अति राज्यवादी विचारधारा, कल्याणकारी राज्य की विचारधारा। यार INDIA में थोड़ा मान लीजिए लैम्बोर्गिनी नहीं होता, दांत रहता तो अच्छा होता कि नहीं है? आज जिस घर में कैंसर हो जाता है, अमेरिका भी जाके बचा नहीं पाता, उस घर से पूछो ना कि तुम अपना पूरा पैसा दे देते इस आदमी को रखते तो क्या कहता है, बहुत अच्छा जिंदगी थोड़ी मिला। तो ये सब कैसे हुआ? कांग्रेस पार्टी की नीतियों से हुआ। कांग्रेस पार्टी ने जिस तरीके से ये संकर बीज, ये जिस तरीके से आ, ये सब जो केमिकल्स और फैक्ट्रीज, ये सब दुनिया भर का ग्रांट दे दिया किसान को खुश करने के लिए। किसान को कुछ पता नहीं, इतना बड़ा बड़ा ऐसे डालना चाहिए तो ऐसे ले रहा है और यूरिया ऐसे छिट रहा है।
फसल ऐसे करा रहा है। यूरिया में क्या होता है? एन, के और पी, और इसमें नाइट्रोजन की मात्रा सबसे ज्यादा होती है। तो पोटेशियम और ये सब तो गया है, के और पी का तो कोई मतलब नहीं, एक रेशियो होगा तभी मिट्टी जवान रहेगी ना। तो आज क्या है, मिट्टी के जांच के लिए सब चल रहा है। उसने किसान ने खूब सारा नाइट्रोजन छीटा, बंजर भूमि हो गई। उसकी अपने पैर पे कुल्हाड़ी तो मारा ही मारा, धीरे धीरे वहां से पानी रिस करके गया, ग्राउंड वाटर है ना, और सरफेस वाटर, धीरे धीरे अगर अगल बगल के तालाब में वहां वाटर हाइसेंथ जलकुंभ भी पैदा कर, मछलियां मर गई। तो जो फिशरीज करते थे वो दुखी हो गए। तो ये कौन सा गरीबी निवारण का कार्यक्रम है, गरीबी बढ़ाने का कार्यक्रम हुआ। तो जो हमारी पुरानी जो पद्धति थी, आज वही 21वीं सदी में देखा, हर्बल खाद, हर्बल रिन्यूएबल एनर्जी, ये सब बात हो गई ना। तो ये होगा ही होगा। अब इसी को लोग कहते फांसीवादी है, है ना, गलत है, ठीक है। इसमें और भी कुछ जो हुआ है निगेटिव, वो छोड़ करके, जैसे यहूदी को मार के भगाइए, किसी एक रिलीजन के अगेंस्ट में कुछ करिए, ये सब हटा दीजिए। तो अपने आप में जो ये जो आइडियोलॉजी उस समय रही होगी कैपिटलिज्म के अगेंस्ट में, जो आज मैं आपको INDIA में बता रहा हूं, तो ये अपने आप फैशन के जैसा क्या होता है, वापस जाने का चेंज होता है। इसमें रिलीजन, थोड़ा धर्म का भी प्रभाव है इस विचारधारा में। धर्म में कैथोलिक रिवाइवल, ठीक है, कैथोलिक धर्म के प्रति विशेष बल, जैसे मुसोलिनी के द्वारा कैथोलिक के हितों के लिए बड़ी बातें की गई कि कैथोलिक बहुत अच्छे होते हैं, ये खास धर्म है, यही ओरिजिनल है, बाकी जो प्रोटेस्टेंट्स हैं या जो मेथोडिस्ट हैं या सेमी कैथोलिक हैं वो सभी बहुत अच्छे नहीं होते हैं। तो कैथोलिक के अप्रोच से चलना चाहिए, यही मानववादी है, यही बेहतर है। रिलीजन एक चम्मच डाला और लोग बड़ा प्रभावित हो जाते, खूब जाता था चर्च वगैरह ये सब करता था। तो कैथोलिक रिवाइवल का अपने आप में ये हो गया। बगल में जर्मनी में हिटलर किसी रेस को पकड़ लिया, वे, वेबेरिया का रहने वाला, तो वेबेरियन प्रजाति के लोग अच्छे, यहूदी प्रजाति वाले नालायक हैं, वो अच्छे नहीं होते हैं, उनको यहाँ से भगाने की ज़रूरत है। और अगर ये नहीं माने तो ये जिस तरीके से इकॉनमी पे कंट्रोल करते जा रहे हैं गरीबों के नाम पर, ये धीरे धीरे क्या कर लेंगे, सबको बर्बाद कर देंगे, हमारी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। जर्मनी के जो अधिकतम जो पॉपुलेशन था, वेबेरियन प्रजाति या जर्मन रेस के जो लोग थे ओरिजिनल, उनको बड़ा अपील करता था ये सब। तो इस वजह से उसकी विचारधाराएं चल गई और लोगों ने उनको मान्यता दे दिया, ऐसी राजनीति हिट हो गई। इसमें आगे है राज्यवाद, स्टेटिज्म, राज्यवाद।
राज्यवादी प्रसार, स्टेटिज्म, ठीक है, स्टेटिज्म का प्रभाव बढ़ने लगा, राइट। अति राज्यवाद मतलब समाज सब कुछ नहीं करेगा, सरकार ही सब कुछ करेगी। इससे डिक्टेटरशिप का भी ग्रोथ होता है। अभी देखेंगे डिक्टेटरशिप का सिम्टम क्या है। कभी भी कोई सत्तावादी होगा तो राज्य का प्रसार। तो राज्यवाद में क्या होगा, जैसे अधिकतम लॉ बनाना, ऐसे हर चीज के लिए बातें करना, संबंधों के लिए भी कानून बनाना। जब राज्य का इंपैक्ट बहुत बढ़े, मतलब सामाजिक व्यवस्थाओं से बहुत कुछ डील ना हो, है ना, निजी लेवल पे बहुत कुछ डील ना हो, जब सब कुछ सरकार ही मान लो करने लगे ज्यादा से ज्यादा। अब अभी भी देखो हम लोग बहुत सारा कानून बना रहे हैं, तीन तलाक के लिए बनाए, चलो ठीक भाई, यूनिवर्सल सिविल कोड इतना कोई जरूरी नहीं है, शिक्षा स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए, लेकिन मान लीजिए सरकार बनाती है, ठीक है, मना नहीं कर सकते सरकार को, बहुमत लेके आई है, बना सकती है, लेकिन क्या है फिर राज्यवाद बढ़ेगा। कल को बोलोगे पिता पुत्र के संबंध में प्यार करने के लिए कानून बिहार में बनाया नीतीश कुमार जी ने, भाई बनाओ हर चीज के लिए। अब भाई भाई के संबंध के लिए कानून, कानून बनाने से संबंध ठीक होगा? कुछ तो परिवार को भी करने दो, कुछ तो समाज को भी करने दो। सामाजिक व्यवस्थाएं पीछे जब हों और राज्यवादी गतिविधियां बढ़ें तो वो अच्छा नहीं होता है। कई बार आवश्यकता से ज्यादा नहीं होना चाहिए। 370 जम्मू कश्मीर ये सब कर लिए, ठीक है, अब इसे इतनी भावनाएं ये ना उछल जाएं कि हर जगह राज्य पहुंच जाए, ठीक है। तो ये सब चीज इसके पीछे था और इसलिए फैसिज्म का धीरे धीरे जगह तैयार हुआ और बना। लिखिए,
सर सर मतलब किसी भी समाज व्यवस्था के लिए जैसे कि अगर भावनाओं पर ज़्यादा बल दिया जाए तो विकास में सहायक हो सकता है आपसे बाधा। जैसे कि प्लेटो जो है सर प्लेटो का जो है वो तो बोलते हैं कि मतलब जो भावनात्मक रूप से मजबूत होंगे वो तो सिर्फ सेना में ही जाने के लायक है।
सहायक सहायक हो सकता है। हम्म, क्यों प्लेटो से सब कुछ डील नहीं होगा ना, भावना से बड़े लक्ष्य प्राप्त होते हैं।
सर उसमें मतलब लोगों को जैसे कि एक तरह से बंधन में भी तरह दिया जैसे बाहरी दुनिया से
हाँ ठीक है, वो कमी भी, अरे कमी भी है, कमी भी है। भारत माता की जय, भारत माता की जय हमेशा करते रहोगे तो किसी को मर्डर भी कर दोगे इसी नाम पे। कमी भी है हर चीज में। प्लेटो ने भी कहा तो उसमें भी कमी है। तो एक ही चीज, दोनों रैशनैलिटी। अब देखो तर्क बुद्धि भी होना चाहिए और भावना भी होना चाहिए। होना क्या चाहिए तो दोनों के बीच बीच की चीज होनी चाहिए। और प्लेटो ने तो यार सेना में इसलिए कहा कि ऐसे लोगों में जिनमें कोनेशंस की मात्रा अधिक हो, भावनाओं के मतलब, मतलब व्यक्ति के तीन तरह के होंगे ना मानवात्मा की प्रकृति में, कॉग्निशन, कोनेशन और अफेक्शन। सतगुण, राजसिक गुण और तामसिक गुण।
तो जिसमें कैसा होगा, राजसिक गुण की मात्रा अधिक होगी, जिसमें कोनेशन की मात्रा होगी, वो सेना में जाए। तो स्पार्टा का जितना सैनिक होगा वो कोनेशन वाला होगा। हमारे यहाँ क्षत्रिय की अवधारणा, क्षत्रिय लड़ाई अच्छा कर सकता है। ब्राह्मण तो कोई हमारे यहाँ एंसेस्ट्रल नहीं है, कर्म के आधार पे था। इंटरनल प्योरिटी, जिसके अंदर आंतरिक शुद्धता वाली भावना है, वो ब्राह्मण कहलाया। और जो पैशन वाले हैं, हैं बिजनेस व्यापार, वो क्या बने, वैश्य। और जिसमें तीनों नहीं है वो शब्द अच्छा नहीं है, उसका नाम है शूद्र। लेकिन ये धीरे धीरे क्या हुआ, ये एंसेस्ट्रल इसमें आ गया, जबकि ये कर्तव्य के आधार पे था। तो प्लेटो ने अलग पर्सपेक्टिव में कहा है, कमी उसमें भी है, कमी इसमें भी है।
सर करेंटली अगर INDIA में जैसे देखते हैं इमोशन पे बल देकर, जैसे कि अभी इतनी बेरोजगारी है, इस पर कोई बात जैसे कि नहीं
हाँ, इमोशन ठीक है, ऐसा नहीं है कि नहीं हो रही है, बात होती है
सर, कई बार जरूरी होता है तो मतलब भावनाओं पे इतना बल दे दिया जाता है,
ना, नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इमोशंस हमेशा जरूरी है। युवा है ना, युवा ही इमोशंस के आधार पे आगे लेके जाएगा। युवा सिर्फ तर्क शक्ति के आधार पे नहीं जाएगा। युवा में जोश होता है ना,
जैसे कि सर्जिकल स्ट्राइक, आर्टिकल 370, तो बाकी सारे मुद्दे साइड हो जाते हैं।
अच्छा है, कोई बात नहीं है, नहीं हो जाते हैं ना, चुनाव जीतने तक होते हैं, उसके बाद उसके बाद हमेशा आलोचना। इतने पचास दिन से लोग यहाँ शाहीन बाग में प्रदर्शन कर रहे हैं, साइड हो गया है, पूरी दुनिया में लोग देख रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया में चला गया है, यूरोपियन यूनियन में अगेंस्ट में जा रहा है, बैठे कैसे हैं, क्या बात करते हो? विपक्षी दल बन के मत देखा करो ना, एक ही भाव से देखते हो, इससे ऊपर उठो, अपनी राजनीतिक विचारधारा को, राजनीतिक एटीट्यूड को किनारे एक रख करके साहस रखो दूसरे को भी समझने का, कोलेटरल डैमेज करने का। लेकिन एज ए ग्रोथ के लिए बोलेंगे कंट्री का, इमोशंस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर एक युवा निराश जो बैठा है वो कुछ मेहनत करने के लिए आगे बढ़े, स्टार्टअप INDIA से ले, तो ही कुछ कर पाएगा। बैठे रहेगा कि मंगल ग्रह अच्छा होगा या सरकार कुछ करेगी, सरकार कर, करती है, सरकार का काम है कुछ करना, सरकार जो करती है वो कर रही है, उसका काम है national security, sovereign law, stability, integrity, ये सब मेंटेन करती है। सरकार का काम दूध बेचना नहीं होता है, सरकार का काम एलआईसी का बीमा बेचना नहीं होता है, समझ गए? आज ऐसी सोच बनानी चाहिए। तो इमोशंस इंपॉर्टेंट है। हाँ, अब ये इमोशंस फिर समझना है, मैं पॉजिटिव इमोशंस की बात कर रहा हूँ, मैं बात किसका कर रहा हूँ? साहस का। मैं पॉजिटिव वर्चूज की बात कर रहा हूँ, करेज, जस्टिस, साहस, है ना, विजडम, इनकी बात कर रहा हूँ। अब ये किसी जाति धर्म के अगेंस्ट में होता है, दैट इज नॉट फेयर, वो सही नहीं है। फिर तो आप कबीलाई समाज बना लेंगे हुमा हुमा करके कि ये जाति उसको मारेगा, सिया सुन्नी को मारेंगे, सुन्नी सिया को मारेंगे, ये ब्राह्मण क्षत्रिय को, क्षत्रिय इसको, ये फिर गड़बड़ है ना, इसकी बात ही नहीं होनी चाहिए, उसकी आलोचना होती ही है। लेकिन ऐसे इमोशंस इंपॉर्टेंट है, उसको अवॉइड नहीं कर सकते। ठीक है, लिखिए जरा।
फासीवाद और ये सब जो कह रहे हो ना कि ऐसा था, आज ऐसा हो रहा है, बेरोजगारी रहता और दिल्ली में दस जगह बम फट जाता, मान लो ठीक है रोजगार के लिए कुछ इन्वेस्टमेंट ही करा देता सरकार, दस जगह बम फट जाते, अच्छा होता? एक भी जगह फटा है कभी सुनाई दिया 2014 के बाद? कश्मीर छोड़ करके, कश्मीर छोड़ करके, वो भी दक्षिणी कश्मीर, बम फटने के दिन भारत से गए। ये कितनी बड़ी अचीवमेंट है इस गवर्नमेंट की। ये कोई पॉलिटिकल एटीट्यूड से नहीं बोल रहा हूं मैं, ये सच में ये बहुत बड़ा परफॉर्मेंस है और ये बहुत बड़ा चीज़ है, छोटा चीज़ नहीं है। नहीं तो यहीं पे नवजीवन बिहार में, कभी दिल्ली में जिधर सफदरजंग है ना, सफदरजंग एनक्लेव में, कभी जयपुर के बड़ी चौपड़ में, वहाँ नहीं तो कभी अहमदाबाद में, जिधर देखो कहीं बम फट फट गया, कभी कुछ हो जाए, कभी कुछ हो जाए, है ना, वो दिन थे। अरे 2008 कोई बहुत पुराना दिन थोड़ी है, 2020 ही है अभी, तीस हजार बीस नहीं हुआ है, है ना, दो ही हजार बीस है, ज़्यादा दिन पहले का बात थोड़ी। अब तो, तो हम लोग, मैं दिल्ली में 22 साल से हूँ, इतना चैन किसी भीड़ वाले जगह में जाने में नहीं आता था पहले कि यहाँ पे कुछ। अब क्या होता है, पकड़े जाते हैं लोग, कहाँ ये फोड़ने वाला था, देखो इसका चेहरा फोटो में आता है। पहले क्या होता था, फोड़ देता था, तब फिर पता चलता था कि ये ये किया, ऐसा किया, और तरह तरह का नाम, हिजबुल तो फलाना तो ढिमकाना। आज हिजबुल कमांडर का देखो कहाँ कहाँ है, हिजबुल का कितना इम्पैक्ट था, कहीं मिलता है। रोज डीजीपी प्रेस कॉन्फ्रेंस बोलता है कि इसको शूट आउट कर दिया, ये वो धर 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 खत्म, कोई कमांडर ही नहीं है इसका। दक्षिण कश्मीर में कमांडर लेस है। ये दिन आया, दिस इज द अचीवमेंट. पहले लाइफ रहेगा तब तो ये लोकतंत्र और ये सब करोगे। तो सोचो, जो मैं ये बात बोल रहा हूं, इतने आलोचना होने के बावजूद भी, तो बाकी लोगों का इमोशंस क्या होगा? आप कुछ भी कर देंगे, नियम नहीं बदल सकते आप। एक बम फोड़ दीजिए आप कहीं पे किसी एरिया में, या फटने दीजिए आप, उसके लिए ध्यान मत दीजिए, आपको लोग वोट देंगे? दिल्ली में कोई भेजेगा बच्चों को पढ़ने के लिए? मुखर्जी नगर में हो जाए तो तुम्हारे सारे फैमिली के लोग अभी आके ले जाए, चलो पढ़ना बाद में बताएंगे क्या होता है मार्क्सवाद, घर ही से पढ़ो। कोई एडमिशन नहीं कराने देगा, कोई आने नहीं देगा। तुम क्या समझते हो स्टेट क्यों बनाते हैं जी? हॉब्स लॉक रूसो का मूल चीज क्या है? Security first and the foremost, prime चीज इसके लिए होना चाहिए। ठीक है, लिखिए, फासीवाद शब्द, फैसिज्म शब्द फैसियो से, फैसियो से <clears throat> आयातित है, फैसियो से आयातित है और यह इतावली शब्द, इतावली शब्द का प्रतिनिधित्व करता है, जिसका अर्थ डंडों का ऐसा गट्ठर होता है, डंडों का ऐसा गट्ठर होता है जो हम्म, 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 जो कुल्हाड़े की, कुल्हाड़े की मुख की ओर, मुख की ओर लाल धागे से बंधा होता है, लाल धागे से बंधा होता है। ऐसा यूरोप में, ऐसा यूरोप में दंड नायकों, दंड नायकों के लिए, ऐसा यूरोप में दंड नायकों के लिए <clears throat> किया जाता था। पैराग्राफ छोड़कर फासीवादी विचारधारा, फासीवादी विचारधारा का उदय, का उदय पूंजीवाद के द्वंद्व से उबरने, पूंजीवाद के द्वंद्व से उबरने के उद्देश्य से, उबरने के उद्देश्य से हुआ है, हुआ है। इसमें लोकतंत्र को निलंबित करके, लोकतंत्र को निलंबित करके लोकतंत्र को निलंबित करके उत्पादन के साधन पर नियंत्रण, उत्पादन के साधन पर नियंत्रण रखने वाले, नियंत्रण रखने वाले लोगों के हाथों में, लोगों के हाथों में राजनैतिक शक्ति, राजनैतिक शक्ति को, राजनैतिक शक्ति को मजबूत करने पर बल दिया गया है। इसमें पैराग्राफ छोड़कर इसमें हड़ताल के अधिकार को समाप्त करने, इसमें हड़ताल के अधिकार को समाप्त करने, स्वतंत्र आलोचना के अधिकार को, स्वतंत्र आलोचना के अधिकार को, स्वतंत्र आलोचना के अधिकार को समाप्त करने, स्वतंत्र आलोचना के अधिकार को समाप्त करने पर बल दिया गया है। पैराग्राफ छोड़कर फासीवादी विचारधारा में सिविल सेवा भी, सिविल सेवा, फासीवादी विचारधारा में सिविल सेवा भी या प्रशासनिक व्यवस्था भी, प्रशासनिक व्यवस्था भी, प्रशासनिक व्यवस्था भी फासिस्ट वीरता और आदर्श, फासिस्ट वीरता और आदर्श से भरी हुई हो जाती है, जिसमें बड़े कारनामे कर दिखाने, फासिस्ट वीरता और आदर्श से से युक्त हो जाती है, जो बड़े बड़े कारनामे कर दिखाने में, बड़े बड़े कारनामे कर दिखाने में, कारनामे कर दिखाने में भूमिका संपादन करती है, भूमिका संपादन करती है। ठीक है, पैराग्राफ छोड़कर। फासीवादी विचारधारा, फासीवादी विचारधारा, फासीवादी विचारधारा का मूलतः मूलतः निम्नांकित दार्शनिक आधार, निम्नांकित दार्शनिक आधार देखने को मिलता है। ठीक है, पहले लिखे तर्क बुद्धि पर नियंत्रण ऑब्लिक विरोध, है ना, it's anti rational, anti rational and pro emotions theory ideology. इसमें तर्क बुद्धि पर नियंत्रण ऑब्लिक विरोध पर बल दिया जाता है।
ठीक है, इसमें थोड़ा लिख देना है अंडरलाइन करके या डैश देकर। फासीवाद की विचारधारा में, फासीवाद की विचारधारा में इस बात पर बल दिया गया है, इस बात पर बल दिया गया है कि हर बात, हर बात तर्कसंगत तरीके से, तर्कसंगत तरीके से संचालित करने पर, संचालित करने पर लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो सकती है। मानवीय जीवन में, मानवीय जीवन में आस्था, आस्था एवं भावनाओं का, आस्था एवं भावनाओं का भी अपना महत्व है। बड़े लक्ष्य की प्राप्ति में, फुल स्टॉप के बाद, बड़े लक्ष्य की प्राप्ति में, बड़े लक्ष्य की प्राप्ति में भावनाएं, बड़े लक्ष्य की प्राप्ति में भावनाएं कॉमा तर्क के स्थान पर, तर्क के स्थान पर अधिक कार्य करती हैं, अधिक कार्य करती हैं, तर्क के स्थान पर अधिक कार्य करती हैं।
ज़्यादा ज्ञान हो जाता है तो आदमी कमज़ोर भी हो जाता है। क्वेक अगर मान लो आए और आपको खूब नॉलेज हो कि क्वेक ऐसे होगा तो ऐसे करना है, वैसे होगा तो वैसे कर, तो करने लगोगे। और कुछ लोग होंगे जो कम ज्ञान वाले होंगे, आस्था है उनमें, नहीं रुक जाता है। जैसे मछुआरे ज्ञान से चले कि भावना से, वो अभी तक जो भी जीवन है उसी से कि भाई ऐसे खड़े हो जाओगे ना तो ऐसा हो जाता है, वो बच जाएगा। ऐसे तर्क में ज़्यादा नॉलेज में यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ तो, तो कोई गिर गया ऊपर से कुछ, इसे क्वेक से नहीं मरा किसी और चीज़ से मर गया, ठीक है। तो अल्टीमेटली <laughs> कुछ चीज़ है। अभी हमने आपको एग्जाम्पल दिया कि आप इतना जो एफर्ट ले रहे हैं तर्क से नहीं हो सकता है कि एफर्ट लेना चाहिए, यावत जीवेत मेहनत करेत नहीं चलेगा। इमोशन है भाई, आईएएस बन के कुछ मिलेगा, वो पाना है तो जान देना पड़ेगा, लगना होगा, तब आप देते हैं। इमोशंस को कभी भी कर नहीं सकते। तो आप सब में कोई ऐसा इमोशन है जो आपको खींच करके आईएएस का तैयारी कराता है। अब ये भी अंधा भक्ति भी नहीं कि भाई इमोशन ही सब कुछ है। ये तो एक आइडियोलॉजी पढ़े ना, विचारधारा तो कई तरह से होगी, तर्क भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए। मनुष्य को इमोशंस और रैशनैलिटी दोनों के बीच में एक संतुलन रखने की आवश्यकता होती है। खैर ये संतुलन की बात नहीं करता है। दूसरा, दूसरा पॉइंट, <clears throat> अस्तित्व के लिए प्रबलता, रीइंफोर्समेंट फॉर एग्जिस्टेंस, एक तरह का सामाजिक डार्विनवाद है ये, है ना, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, अस्तित्व के लिए प्रबलता।
ऊपर का जो उसको मतलब कहीं आंसर में लिखना है तो उसमें तर्क और मतलब भावना दोनों में न्यूट्रल करके लिखेंगे या फिर सेम
नहीं नहीं, फांसीवाद लिखोगे तो क्यों न्यूट्रल करोगे? फांसीवाद तो भावना पे बल देता है, वो तो अंत में कि भाई क्रिटिसाइज करो, क्रिटिसाइज करने में होगा। फांसीवाद की आलोचना करने का नौबत आएगा तो हम बीच बीच का रास्ता अपनाएंगे, नहीं तर्क का भी महत्व है, है ना। लेकिन जब फांसीवाद की मान्यताएं क्या हैं, उसका सोच क्या है, तो उसमें हम इमोशंस की बात करेंगे। दूसरा, अब गांधी जी, गांधी जी जितना बात बोले थे सब ठीक ही था, उनका भी तो आलोचना है। कैसे चलाओगे संसदीय प्रणाली छोड़ दोगे तो कहाँ से चल पाते, एनार्किस्ट हो जाए, इसलिए लोग अराजकवादी भी कह देते हैं। थोड़ा सा धर्म का बात किए तो कुछ लोग फांसीवादी भी कह देते हैं, तो वो तो सही नहीं है। फैसिस्ट में और भी जो निगेटिव चीज थी वो गांधीयन थॉट्स में है ही नहीं, वो तो ह्यूमैनिस्टिक है बिल्कुल, वो तो झूठा है, वो तो बुरे नियत से ये सब किया जाता है, हाँ, बदनाम करने के लिए किसी भी राष्ट्र के नायक को जिसके इर्द गिर्द राजनीति घूमती हो, ऐसा अगर कोई पार्टी उठाए और ये करे तो गलत है सीधा, नंबर वन। बोल देते हैं, हाँ, आम आदमी तो कुछ भी बोल देगा, ट्रेन में बात करोगे गांधी जी पे तो दुनिया भर का शिकायत कर देगा कि बोलने में तो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, उसमें क्या कर सकते हो।
नेक्स्ट, अस्तित्व के लिए प्रबलता, डैश देकर लिखिए। फासीवादी विचारधारा में, फासीवादी विचारधारा में <clears throat> सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, प्रबल का अस्तित्व, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, प्रबल का अस्तित्व, कॉमा स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस, अस्तित्व के लिए संघर्ष, अस्तित्व के लिए संघर्ष जैसी, अस्तित्व के लिए संघर्ष जैसी विचारधाराओं पर, पर बल दिया गया है, बल दिया गया है। यह अपने आप में सामाजिक डार्विनवाद, सोशल डार्विनिज्म, यह अपने आप में सामाजिक डार्विनवाद जैसी, सामाजिक डार्विनवाद जैसी विचारधाराएँ हैं। डार्विनवाद, चार्ल्स डार्विन से नाम आया है। सामाजिक डार्विनवाद जैसी विचारधाराएँ हैं। जैसे भाई हिटलर बोलता था ना कि, अ, जो भी जर्मन रेस के हैं वो अस्तित्व नहीं करेंगे तो यहूदी कमांड कर लेंगे इसके नाम पे, और क्लर्क्स बनते जा रहे हैं, प्रीफेक्ट बनते जा रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी पे, अर्थव्यवस्था पे उन्हीं का कंट्रोल हो जाएगा, बर्बाद हो जाओगे। और सबसे ज्यादा खराब क्या होगा, रेस खराब हो जाएगी। रेस खराब हो जाएगी तो बड़े-बड़े फैसले नहीं कर पाओगे, जर्मनी फर्स्ट नहीं हो पाएगा। लोगों को अपील कर गया, ठीक है, लोग उसको जिता दिए, कुछ अपना काम कर लिया, यहूदी के अगेंस्ट में मार के भगाया। लोगों को समझ में आया कि ये विचारधारा सही नहीं थी, लोग फिर हरा भी दिए, सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी करवा दिया। वॉर करवाया तो सोच बदलता है, फिर अब डेमोक्रेटिक प्रोसेस धीरे धीरे ठीक से है। फिर भी लेकिन उसी तरह के माइंडसेट की पार्टी है जो चौदह साल से शासन में है, एक दो साल से नहीं है, है ना। माइंडसेट हमने कहा हंड्रेड परसेंट वो रेप्लिका नहीं, उस पर भी आरोप लगते रहते हैं कि भी फैसिस्ट है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलिए आगे, तीसरा, इसी में एक दो लाइन ऐड करिए अभी। <clears throat> फासीवाद में, दूसरे में ही, फासीवाद में अस्तित्व के संघर्ष पर आवश्यकता से अधिक बल दिया गया, आवश्यकता से अधिक बल दिया गया। और इसके लिए जातीय, प्रजातीय, धार्मिक भावनाओं का भी प्रयोग किया गया है। ठीक है, जैसे कोई याद दिलाए कि सोचो तुम क्षत्रिय हो, क्या थे, तुम लग जाओ, तो फिर वो उठेगा कि हाँ सही बात, तलवार निकाला, नहीं तो सोच रहा था तर्क से कि कैसे बच जाएं, समझ गए, थोड़ा सा भड़काऊ तो है ही, बल दिया गया है। तीसरा लिख दीजिए परंपरा, ट्रेडिशन ऑब्लिक परंपरावाद कर दीजिए, परंपरावाद ऑब्लिक संस्कृतिवाद, डैश देकर। फासीवादी विचारधारा में पुरानी परंपरा और संस्कृति, पुरानी परंपरा और संस्कृति के पुनरुत्थान पर बल दिया जाता है। उदाहरण के लिए, उत्थान के लिए अत्यधिक बल दिया जाता है। उदाहरण के लिए मुसोलिनी, मुसोलिनी के द्वारा, मुसोलिनी के द्वारा कैथोलिक धर्म के उत्थान, कैथोलिक धर्म के उत्थान और कैथोलिक परंपरा, कैथोलिक परंपरा पर, उसकी महानता पर, उसकी महानता पर, महानता पर अत्यधिक बल दिया गया। जर्मनी में, जर्मनी में हिटलर के द्वारा ऐसे ही फासीवादी विचारधारा को नाजीवादी विचारधारा के रूप में, नाजीवादी विचारधारा के रूप में, नाजीवादी विचारधारा के रूप में आरोपित करते हुए, आरोपित करते हुए जर्मन प्रजाति, जर्मन प्रजाति या वेबेरियाई प्रजाति, वेबेरियाई, वेबेरियाई जगह है, है ना, काउंटीज आज की तारीख में वहाँ होती है, कम्यून, लोकल बॉडीज, वेबेरियाई प्रजाति के महत्व को बढ़ावा देते हुए यहूदी, यहूदी प्रजाति, यहूदी प्रजाति को निकृष्ट या दोयम दर्जे का बताते हुए, दोयम दर्जे का बताते हुए उन्हें जर्मनी से बाहर भगाने, जर्मनी से बाहर भगाने पर बल दिया गया। ठीक है, तो फासिस्ट नेचर की देखिए कोई पार्टी नहीं है, गांधी नहीं थे, बल्कि हमारे यहाँ देखना हो तो नक्सली है ना, वो जब आप करते हैं ऐसा किसी रेशियल प्रैक्टिसेस के या इसके आधार पे कि भाई 1908 से पहले कुछ लोग जमीन ले लिए थे, नक्सलवाड़ी मूवमेंट, गलत तरीके से कुछ जाति का, आज उसका बदला लेना है, इसके बदले में 6 इंच छोटा करो, ये जो है ये फासिस्ट नेचर से मेल खाता है और ये तरीका जो है सही नहीं है, ये काम नहीं कर सकते आप। ठीक है, आए? हाँ हाँ चलती है बहुत, जितना नक्सली क्षेत्र है उसमें ये सब है। अब उसके अगेंस्ट में फिर जो नागरिकों की सेना बनती है, सलवा जुडूम, रणवीर सेना, ये सब भी खराब है, फिर वो भी फासिस्ट नेचर की है और कुछ पार्टी की आइडियोलॉजी से मिल जाती है, तो ऐसी पार्टियाँ जरूर फासिस्ट नेचर की कहलाएँगी। और जैसे ही इसमें देखोगे तो कौन मिलेगा? सीपीआई, सीपीएम, वामपंथी है, रादर देन की दक्षिणपंथी या कोई और पार्टी, ठीक है। उनमें ऐसा विरोध, विद्रोह, हल्ला गुल्ला, नारा, ऐसी चीजें, भावनाएँ उनमें आवश्यकता से ज्यादा रहती हैं, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। नेक्स्ट,
सर नक्सलवाद को
अब देखो आप पढ़ेंगे नक्सलवाद, नक्सलवाद यहाँ पे है ही नहीं अब भारत में, अब पूछोगे तो। और, और नक्सली एरिया का कुछ फायदा भी है, नक्सलों का फायदा भी है।
प्राकृतिक जो हमारा नेचर है उसको भी सेव करके रखता है।
हाँ, छह इंच छोटा करके ठीक करके रखता है। देखो जो काम आईएफएस को करना चाहिए, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के अफसर को, चंदन की तस्करी रोकना है ना, वन संरक्षण, वो नक्सली करते हैं तो अच्छा है। टीचर पढ़ाने ही नहीं जाता है पिछड़े क्षेत्र में, छह इंच छोटा कर देते हैं तो दौड़ के पढ़ाता है, तो वो एजुकेशन ठीक है। पुलिस का ध्यान नहीं देती है तो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रखते हैं। बड़े गुंडे आ जाते हैं तो छोटे मोटे गुंडे खत्म हो जाए। महिला के साथ कोई भेदभाव, मर्डर, रेप, ये सब कुछ नहीं हो सकता इन क्षेत्रों में, वरना न्याय होगा, उनका कोर्ट बैठेगा और तब बहुत भयंकर अन्याय किया जाएगा उसके बाद, ठीक है। तो ये सब कुछ अच्छा चीज भी है। अब एकदम से इसको चिंता नहीं करना, पढ़ेंगे ना जीएस में तो नक्सल क्या है, क्यों है, कैसे हटेगा, क्या अप्रोच होना चाहिए। लेकिन वैचारिक रूप से देखोगे ना तो फासिस्ट नेचर जो है वो उनका है। नेक्स्ट, अगला पॉइंट, रिलीजन लिख दीजिए, धर्म। फासीवादी विचारधारा में धर्म का प्रभाव, धर्म का प्रभाव देखने को मिलता है, धर्म का प्रभाव देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट, राज्यवादी प्रसार, ओवर स्टेटिज्म या स्टेटिज्म, राज्यवादी प्रसार।
डैश दे करके। फासीवादी विचारधारा में राज्य के, राज्य के, राज्य के विस्तार पर, राज्य के विस्तार पर अत्यधिक बल दिया गया है। राज्य की भूमिका मानवीय जीवन के विभिन्न परिप्रेक्ष्य में ही न हो बल्कि विभिन्न परिप्रेक्ष्य में ही न हो बल्कि राज्य विस्तारवादी, राज्य विस्तारवादी प्रवृत्तियों से युक्त होना चाहिए। जैसे चाइना का नेचर है, भारत कभी फासिस्ट नेचर का नहीं होगा, ठीक है। विस्तारवादी होना चाहिए, कॉमा, इन पहलुओं पर बल दिया जाता है, ठीक है। अब जैसे भारत को समझिए कि भारत में ये नेचर है कि नहीं है। लोग कहने के लिए बोल देते हैं हिंदी अखबार में कहीं पढ़ भी लोगे, हिंदी छोड़ो पहले पढ़ना अखबार, धीरे धीरे उससे मुक्ति पाओ, है ना। अभी पढ़ो एक महीना और हिंदू पढ़ते रहो, धीरे धीरे शिफ्ट हो जाओ अपने आप को, या कुछ भी हिंदुस्तान टाइम्स पढ़ लो, कोई दूसरा निकालो, नहीं तो यही सब चलता रहेगा, दिमाग चेंज ही नहीं होगा, है ना। या तो पक्ष का या विपक्ष का माइंडसेट लेके बैठ जाओगे और कोई फायदा होगा नहीं। एग्जाम को इससे मतलब नहीं है, सिविल सर्वेंट में उसका अप्रोच, उसका फीलिंग्स, टच आएगा ही नहीं, समझ गए। तो और ये हो सकता है, इतना कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है। INDIA में ये नेचर है कि नहीं है? जैसे मान लो 370 अभी लोग लिखेंगे तो विस्तारवादी है, 370 हटाया पीओके, अरे हम तो जो था वही ले रहे हैं। लेना होता तो नेपाल भूटान सबसे पहले था ना, एक मिसाइल मारना पड़ेगा, एक ही मिसाइल में काम खत्म हो जाएगा। कितना में देखो संबंध भी अच्छा है, बाउंड्री भी खुली हुई है, जो बॉर्डर पे खड़ा है ना एसएसबी, उसी को भेज देंगे तो मारपीट के सबको लेके आ जाएगा। ये हमारा हो गया अब आज से, आज तक लिया भारत ने, गौतम बुद्धा का इतना चीज अंडरस्टैंडिंग, यहाँ वहाँ आना जाना, लोग कितने लोग नेपाल के नौकरी करते हैं यहाँ पे INDIA में, कहीं कहीं खोजिए। भूटान में कितना सेकंड लगेगा कुछ करने में, सारा सिक्योरिटी यही देखता है। चाइना रहता है इसके जगह कट पेस्ट मार के INDIA के जगह पे चाइना कर दो, किसी को लिया होता चाहे नहीं, ये मालदीव, हाँ, ये नेपाल, भूटान, ये दोनों तो साफ थे बाएं दाएं वाले, है ना। पाकिस्तान और बांग्लादेश इनको सबसे पहले निपटाता है ना। विस्तारवादी वो है, ये विस्तारवादी नहीं है। भारत कभी भी सीमा का जबरन विस्तार नहीं करता, इसकी नीतियां कभी ऐसी नहीं रही हैं। अब लेकिन एक टाई अप करके सोवरेंटी भाई मिली, अंग्रेजों ने कानून बना दिया, तीन सोवरेन बॉडी बनी, भारत, पाकिस्तान और प्रिंसले स्टेट्स। अब जो दे भी दिया उसका हम न लें। अब किसी वजह से वो रुका हुआ था। एक पार्टी जो थोड़ी नेशनलिस्ट मूवमेंट की है, नेशनलिस्ट नेचर की है, इसके कई सारे पॉइंट्स में एक आध पॉइंट पे वो चलती है, उसकी विचारधारा कुछ ऐसी है, लेकिन वो हंड्रेड परसेंट फासिस्ट नेचर की है, फिर ये नहीं कह सकते। अगर ठीक तरीके से अब राजनीति, अब अगर चुनाव हार भी जाएगी ये पार्टी, कांग्रेस भी आ करके इसके अगेंस्ट में, देखो ये क्या होता है, फैशन के जैसा है। एक बार सलमान खान आके बॉडी बना दिया ना, अब जितना हीरो है, हीरो बनना है तो बॉडी बनाओ, नहीं तो पहले ही, हीरो बॉडी बनाना है, पहलवान बनाना है कि हीरो बनाना है? चेहरे पे हाव भाव होना चाहिए ना, नहीं तो हीरो गोविंदा से अच्छा हीरो कौन है फिर? पहले के हीरो होते थे मनोज कुमार, यहाँ खड़े पांच किलोमीटर आगे पेट है, है ना, जितेंद्र कुमार, क्या क्या नाम था, राजेंद्र कुमार, सॉरी, ऐसे होते थे। आज ऐसे हीरो होते हैं? आज लगेगा जिम से एकदम अभी से पहलवानी करके निकला है बाहर, यही हीरो है। क्योंकि एक बार कर दिया, एक स्टैंडर्ड बन गया। कोई पार्टी चुनाव जीतेगी उसको करना पड़ेगा, ऐसा समझिए, बच्चे जैसा सोच मत बनाते रहिए सिर्फ। अब ये स्टैंडर्ड चेंज हो चुका, हर पार्टी मंदिर जा रही है, हर व्यक्ति जनेऊधारी ब्राह्मण बनना चाह रहा है, हर व्यक्ति जो है वो उधर मस्जिद में भी जाएगा। मस्जिद में भी हुआ कि नहीं सम्मेलन? देखिए भाई, जापान के किसी व्यक्ति को लेके प्रधानमंत्री लेके गए, तो अब ये सब अलग नहीं हो पाएगा। और ये सब ऐसे ही समय रहेगा तो हिंदी अखबार पढ़ के मन लगाने के लिए बाहर ठीक है, इसका कोई मतलब नहीं है। बात समझ में आया? तो भारत विस्तारवादी नीतियों से मुक्त रहता है।
सर, सर मैं मतलब गवर्नमेंट के नीतियों के खिलाफ नहीं हूँ, मतलब ये आर्टिकल छब्बीस
खिलाफ रहोगे तो नौकरी ही नहीं मिलेगा, नंबर वन। रहो, तुम्हारा फ्रीडम है।
जवाहरलाल नेहरू जो रेडियो पे स्टेटमेंट दिए थे कि क्या बोलते हैं, यहाँ पे प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष जो है लोगों से पूछा जाएगा, वो पूरे भारत को बोले थे।
हाँ। हम्म। हम्म।
हालांकि जैसे कोई चीज़ें कुछ कराई दी गई वहाँ पर तो वर्क
हम्म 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 ऐसा बहुत कुछ बोले थे जो नहीं हुई। यूनिवर्सल सिविल कोड के लिए वही बोले थे पहला, है ना। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से पहले भाषण में बुलवाए थे कि हम बनाएंगे, आज तक नहीं बना। आज वही चीज लेके ये पार्टी उठा रही है, ठीक है। पहला ज्वाइंट कॉन्फ्रेंस भारत में लोकसभा का चुनाव होने के बाद उस स्टेटमेंट में यूनिवर्सल सिविल कोड लाने की बात राष्ट्रपति ने की, ऑन रिकॉर्ड है। और वो जो भी राष्ट्रपति बोलते हैं वो कौन कहता है? मंत्री परिषद के द्वारा लिखा जाता है, एक एक शब्द, ठीक है। तो ऐसा बहुत कुछ है।
हम मतलब यहाँ पे न्यूट्रल अप्रोच बना के चलेंगे।
न्यूट्रल अप्रोच रखेंगे, लेकिन प्रो गवर्नमेंट अप्रोच रखेंगे। न्यूट्रल बोले तो प्रो गवर्नमेंट, क्योंकि किसके मुलाजिम बनने जा रहे हो? हाँ, तो जब इंटरव्यू में आओगे तो ऐसा लगेगा कि विद्रोही गुट से है एकदम, मतलब इसको नौकरी चाहिए ही नहीं, कुछ और चाहिए, तो फिर वो जगह नहीं मिलेगा ना। लिखने में भी आ जाएगा, ऐसे में भी कुछ ऐसा लिख दोगे होगा ही नहीं, तो क्यों भर्ती करेगा वो? उनको इससे मतलब थोड़ी कि आपकी राजनीतिक विचारधारा क्या है, वो तो एक सिस्टम लेके बैठे हैं। और सोचो नौकरी करने में कितना दिक्कत होगा फिर, हैं, होगा कि नहीं होगा? आज कहीं के S D M, D S P, S P, D M बना दोगे तो क्या बोलोगे? हाँ ये उनका पार्टी है, बहुत खराब है, ये अच्छे लोग नहीं हैं। और कितने सेकंड रहोगे वहां पे? इसका ये भी मतलब नहीं कि सरकार की हर चीज की बड़ाई करनी है। जैसे करप्शन, तो ये नहीं बोल सकता हल्का हल्का होना चाहिए क्योंकि हमारे सरकार में है। अरे खुल के बोलो, निगेटिव बोलो। किसी जाति धर्म के अगेंस्ट में कोई कर्म हुए हैं तो वो गलत है, क्रिटिसाइज करो ना, टू द पॉइंट। उसमें क्या टेंशन है, उसको पूरा कर सकते हो। घरेलू हिंसा, मान लो कोई अधिकारी किया या कोई केस स्टडी आ गया तो नहीं बोल सकते हम मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, महिलाओं का काम ही है पिटाना थोड़ा हल्का हल्का, ऐसे नहीं बोल सकते जी। कुछ चीजों में स्पष्ट है, भ्रष्टाचार, घरेलू हिंसा, ऐसी चीजें तो शिकायत करो, इसका आलोचना करो। लेकिन अब गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी बनाई तो हर जगह ये फांसीवादी है, तो ये ऐसा है, तो वो वैसा है, इसमें लोकतांत्रिक, तब वो कोई पास नहीं करता है कभी। ऐसे ही बच्चे आके मुझे मिलते हैं पॉलिटिकल साइंस में भी 200 से ज़्यादा नंबर उनको नहीं आता है कभी, है ना, दुखी रहते हैं। और खूब पढ़े हैं, उनको ज्ञान बहुत है, उनका अपना पीएचडी है, यहाँ भी बहुत कोचिंग फोचिंग किए हुए हैं, लेकिन उनका अप्रोच ही नहीं है पास करने वाला। अप्रोच ही है, आप बैल मुझे मार, मुझे पकड़ लो, मुझे पहचान लो, तो वही छोड़ना है बस, ठीक। नेक्स्ट एक और डाल दीजिए तो आदर्शवाद, आदर्शवाद लिख दीजिए, एक पॉइंट इसमें और ऐड करिए।
ये थोड़ा आइडियल प्रैक्टिसेस का है, प्रैग्मेटिक कम है, है ना। Fascism is something likely to be the, है ना, idealistic in nature, normatives in nature, pragmatic कम है। लिखिए जरा, फासीवादी विचारधारा में, फासीवादी विचारधारा में, फासीवादी विचारधारा में आदर्शवाद का अत्यधिक प्रभाव है, अर्थात आदर्शवाद का अत्यधिक प्रभाव है। इसमें अधिकार के बजाय कर्तव्य पर अधिक बल दिया गया है, कर्तव्य पर अधिक बल दिया गया है। क्या होना चाहिए, what should be, what should be, what ought to be, क्या होना चाहिए, है ना, what should be, what ought to be, what would be, जैसे पहलुओं पर अधिक बल दिया जाता है, है ना। जैसे अच्छे दिन आएँगे, जैसे ही नजदीक पहुंचोगे तो क्या हो जाएगा, संकल्प से सिद्धि 2022, 21 में जैसे पहुंचोगे तो टारगेट क्या हो जाएगा, 26, है ना। इसको क्या कहते हैं, ये देखो मैं इनसाइट डेवलप करने के लिए बताता हूं, इसको विचारधारा ही मत बना लेना विशेष करके, है ना, ठीक है। तो इसको कहते हैं पॉलिटिक्स ऑफ मिथ, मिथक, अच्छे दिन आएँगे, जर्मनी नंबर 1 होगा। कब हुआ? हुआ तो फिर क्या हो, उसका परिणाम क्या मिला, समझ गए। तो इसको कहते हैं हमेशा आगे का बात करना, कुछ आगे का आइडिया, प्रैक्टिकल थोड़ा कम होगा, ठीक है, ये नेचर। अब इसको टैग मत दे देना कि आज की जो गवर्नमेंट है वो ऐसी ही हो गई है, ऐसा नहीं मानना है, है ना। लिखिए, आदर्शवाद में हमेशा, आदर्शवाद में हमेशा आज के व्यवहारिक पक्ष, व्यवहारिक पक्ष का अभाव, अभाव देखने को मिलता है, देखने को मिलता है, ठीक है। इसी का जो जर्मन वर्जन है ना, उसमें क्या-क्या चीज समान है उसको थोड़ा पॉइंट्स में सिर्फ लिख लेना है। एक लेफ्ट साइड में सब टाइटल दीजिए, फासीवाद और नाजीवाद, ब्रैकेट में लिख दीजिए फासीवाद के ब्रैकेट में मुसोलिनी और नाजीवाद के ब्रैकेट में हिटलर। फासीवाद और नाजीवाद
सर आदर्शवाद आदर्शवाद को इमोशनली इंटेलिजेंट
के, के बीच है, इंटेलिजेंस नहीं बोल सकते, इमोशनल बनाना बोल सकते हैं। इंटेलिजेंट हो जाओगे तो, तो बुद्धि आ गई ना।
जैसे मतलब संकल्प सिद्धि भी हो वो भी इंटेलिजेंट बनाना किसी को।
हाँ, नहीं नहीं, इंटे, इंटेलिजेंस इमोशनल इंटेलिजेंस है, मतलब नेता के तरफ से, ठीक है। नेता इमोशनली इंटेलिजेंट है, ना मैं आया हूं ना मैं भेजा गया हूं, बस आगे समझ लीजिए। जाके ऐसे ही बोलोगे कि हम साफ कर देंगे, एकदम गंदगी रहने नहीं, एक भी वोट नहीं मिलेगा, समझ गए। ये तो है ही, जो प्रधानमंत्री पॉलिटिकल साइंस के बहुत अच्छे स्टूडेंट रहे होंगे, ठीक है, जो लोग भी लालू जी पॉल साइंस के स्टूडेंट रहे हुए हैं, जो भी नेता सब ऐसे क्या लगता है ऐसे ही थोड़े बने हैं। केजरीवाल अच्छा अब वो सब छोड़ो, क्या किया है केजरीवाल ने? हाँ, वो देखो, अब मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं और राजनीतिक विचारधाराएं भी नहीं बदलनी है, वो अच्छी बात है, बिजली कम होना, 200 यूनिट तक कम होना, लेकिन बात समझना पड़ेगा कि बिजली अगर ऐसा ही फ्री दोगे, लाओगे कहाँ से?
लोग कायर भी तो हो जाएगा।
ना ना सुनो ना, कहाँ से लाओगे? इनकम क्या है, कैसे कितने दिन चला पाओगे? क्या ये इलेक्ट्रल प्रोसेस तक ही है? कितना प्रोसेस जा रहा है, कंपनियों का कितना घाटा। टाटा पावर आज टाटा है तो ये है, कल बोलेगा हम नहीं करते जी। दिल्ली ये जो बिजली है किसने दिया है? टाटा पावर ने। अब ये ऐसा व्यक्ति है कि 65% दान में करता है। अब ये मत समझना मैं टाटा के एजेंट हूं, और वो 78% टैक्स, जिस दिन इस व्यक्ति का कॉन्फिडेंस हिल गया, कौन देगा बिजली यहाँ पे? कंपनी ऑक्शन करके देखो तो कौन आती है लेने। ये तो टाटा है तो ठीक है, वरना काम बिगड़ जाता है। दान करना ही है उसको, घाटा सह के भी खींचता है। अब सोचिए, जो लखटकिया कार की गाड़ी थी, एक भी एम्प्लॉय को फायर किया?
वेस्ट बंगाल में लोग काम करने नहीं दे रहे थे, सबको उठा के गुजरात में प्रोजेक्ट लाए, नैनो प्रोजेक्ट। एक बार मुंह से निकल गया कि लाख टके में दे, लाख में तो नहीं आता है, दो लाख बीस हजार में, इससे अच्छा कार नहीं है। कार दिया, गड़बड़ हुआ ना, सबका सर्विस करने के बहाने वापस लिया, सब में सबका एसी सब चीज घाटा सह सह के लगाया। नैनो प्रोजेक्ट उसका हंड्रेड परसेंट घाटे में है, सारे इंप्लॉई को पैसा घर से देता है, एक को भी फायर नहीं किया। एक भी आदमी बता दीजिए बिजनेस एंटरप्रेन्योर जिसको इतना पेशेंस हो, कोई नहीं है। रिलायंस दो मिनट में फायर कर देता है। नॉन प्रॉफिटेबल चीज वो बर्दाश्त ही नहीं कर सकता कोई। और एक्स वाई जेड कुछ ही करना, बजाज ये वो जो भी पच्चीस छब्बीस घराने हैं, आप किसी का भी नाम ले लीजिए, किसी में ये पेशेंस नहीं है। और ये भी पारसी भाई हैं, कहीं ना कहीं देखो जाति प्रजाति का भी असर हो ही जाता है। उसमें सोच ये है कि भाई जीव मात्र के लिए इस्तेमाल हो जाना है, शादी विवाह हुआ नहीं है इसलिए इस्तेमाल हो रहा है। घाटा निकालता कहाँ से है? लैंड रोवर जेएलआर है ना, जैगुआर लैंड रोवर, ये फोर्ड का होता था। गया अपना रतन टाटा एक बार घाटा में चल रहा था टाटा मोटर्स बेचने के लिए, लोगों ने मजाक उड़ाया कि आपको जब चलाने नहीं आता तो कार के ऑटोमोबाइल में आए क्यों थे। वहीं से उठ गया, बीच मीटिंग से उठो चलो वापस चलो। इतना ध्यान दिया, इतना ध्यान दिया टाटा मोटर पे। उसके बाद निकाला सफारी, याद है पहली जो सफारी आई थी INDIA के पूरे दिमाग को टू पॉइंट जीरो छोड़ो, पहली सफारी, स्टॉर्म नहीं, वो पूरा मार्केट छा गया। टाटा मोटर्स को इतना बढ़िया किया, सारी गाड़ी सुपर हिट। एक तो उसको पहले प्रॉफिट में लाया। ऐसा दिन आया कि फोर्ड आया यहाँ पे बेचने के लिए और हाथ जोड़ के कि सर हमारा जेएलआर खरीद लीजिए। ये है प्रकृति का न्याय। एक बार बोला था कि तुम क्यों आए इस बिजनेस में, और आज जैगुआर लैंड रोवर किसका है? रतन टाटा, टाटा का। उसपर टी मारा नहीं है, बस उसका ब्रांड रखा है। और पूरी दुनिया में, INDIA में नहीं, पूरी दुनिया में कोई भी रिचेस्ट होगा ना, उसके बाद जेएलआर होगा ही। जैगुआर सत्तर लाख से कम में शुरू ही नहीं होता है। जितनी प्रधानमंत्री की गाड़ियां, लैंड रोवर, रेंज रोवर, ये सब जितनी हॉलीवुड की फिल्में जितने देखते हो, जेम्स बॉन्ड, जितनी गाड़ी है किसका है? रतन टाटा, है ना, one and the only one. यहां से पैसा निकालता है और इस कमाई को नैनो प्रोजेक्ट में रखा है और तब चला रहा है। केजरीवाल से नहीं मिल रहा है, समझ गए? अब लेकिन आम आदमी को इससे मतलब नहीं है। तो वो इलेक्ट्रल प्रोसेस, इलेक्शन देखो अपने जगह है। कितनी कंपनी में पेशेंस होगा यार, ऐसा कब मिलेगा? बिजली का वो हल हो जाएगा आगे कि मुश्किल है, ये नहीं। चलो छोड़ो ये सब मत बोला करो ज्यादा। हम्म, आ जाओ आगे आओ। फासीवाद और नाजीवाद में समानता।
<clears throat> पॉइंट्स पॉइंट्स में पहला, दोनों ही विचारधाराएँ, हाँ दोनों में एक ही जैसा है, थोड़ा एक्सप्लेन करना है। दोनों ही विचारधाराओं में लगभग एक जैसी प्रवृत्तियाँ पाई जाती हैं, प्रवृत्तियाँ पाई जाती हैं। दोनों ही विस्तारवादी, दोनों ही विस्तारवादी, दोनों ही विस्तारवादी प्रवृत्तियों से युक्त हैं। दूसरा, दोनों विचारधाराओं में, दोनों विचारधाराओं में राज्य अधिनायकवाद, दोनों देखो एक जैसा है, अंतर करना होगा ना तो डिग्री नाजी का बढ़ा देना होगा, ज्यादा विस्तारवादी तो नाजिज्म जर्मन वर्जन हो जाएगा। राज्य अधिनायकवाद, जब ज्यादा अधिनायकवाद हो जाए, डिक्टेटरशिप ज्यादा करने लगे तो इटली से शिफ्ट हो जाओ जर्मनी में। हाँ, दोनों विचारधाराओं में राज्य अधिनायकवाद, स्टेट डिक्टेटरशिप की अभिधारणा पर, स्टेट डिक्टेटरशिप की अभिधारणा पर बल दिया गया है। नेक्स्ट, दोनों ही विचारधाराओं में राष्ट्रवाद, नेशन फर्स्ट है ना, जैसे हर भाषण में जर्मनी फर्स्ट कहता था। दोनों ही विचारधाराओं में राष्ट्रवाद ऑब्लिक नेशन फर्स्ट, राष्ट्र पहले जैसे विचारों पर, विचारों पर बल दिया जाता है।
नेक्स्ट, इटली और जर्मनी में क्रमशः में क्रमशः फासीवादी और नाजीवादी विचारधाराएं, फासीवादी और नाजीवादी विचारधाराएं विचारधाराएं निम्न मध्य वर्ग से जुड़ी हुई, निम्न मध्य वर्ग से जुड़ी हुई, निम्न मध्य वर्ग से जुड़ी हुई विचारधाराएं हैं। ठीक है, तो हमने ये देखा कि इसकी वैचारिक सूत्रपात कैसे हुई, विचार क्या है, इसका इम्पैक्ट क्या होगा, तो अधिनायक तंत्र, डिक्टेटरशिप हो सकता है। ठीक है, नीचे लेफ्ट साइड में एक सब टाइटल बनाइए, फासीवाद का प्रभाव ब्रैकेट में अधिनायक तंत्र, डिक्टेटरशिप। असमानताएं है ना, डिग्री बढ़ाओगे तो असमानताएं दिखेंगी, समानता ज्यादा है और समानता कम है। जैसे राज्यवादी ज्यादा है नाजिज्म, राष्ट्रवादी ज्यादा है, कोई भी डिग्री में अंतर है, मतलब इन दोनों के बीच का अंतर। एक नोट लिखी दो ना, नीचे नोट लिखो, फासीवाद और नाजीवाद के बीच का अंतर प्रकार का न होकर मात्रा का है। एक नीचे नोट लिख दीजिए, फासीवाद और नाजीवाद के बीच का अंतर प्रकार का न होकर मात्रा का है। कभी ऑब्जेक्टिव एग्जाम में ऐसा आ भी सकता है, किसी यूजीसी के एग्जाम में, टीचर के एग्जाम में आए तो टिक भी मारने में या स्टेटमेंट को समझने में काम आ सकता है। फासीवाद और नाजीवाद के बीच का अंतर प्रकार का ना होकर मात्रा का है। The difference between fascism and Nazism हाँ is in degree rather than typology. ठीक है, टाइप का नहीं है अंतर, डिग्री का है। मात्रा ज्यादा बढ़ाओगे सभी में तो वो नाजी के हो जाएगा, स्पिरिट थोड़ा सा ज्यादा वो हो जाएगा, बाकी सारा चीज इधर। नीचे लिखे तो प्रभाव, फासीवाद प्रभाव ब्रैकेट में अधिनायक तंत्र, डिक्टेटरशिप, देखो डिक्टेटरशिप कैसे होगा पहले समझ लें, फिर कुछ पॉइंट्स हमें लिखने हैं बस। जैसे ही ये इटली से ये वर्जन जर्मनी पहुंचा तो डिक्टेटरशिप की तरफ बढ़ गया। हम लोग हिटलर का नाम ज्यादा लेते हैं, मुसोलिनी का भी लेते हैं लेकिन कम लेते हैं। ज्यादा नाम किसका सुनते हो? हिटलर का। तो ज्यादा डिक्टेटर, अधिनायकवादी कौन रहा होगा? हिटलर रहा होगा। तो कैसे होने लगता है सब कुछ? जब वन वन होने लगे तो क्या हुआ जर्मनी में? कोई एक ही नेता, एक ही बात, सब एक ही, वन नेशन वन इलेक्शन। अब आपके इनसाइट के लिए बोल रहा हूं, समझ गए? वन नेशन वन एग्जामिनेशन है, ये सब ज्यादा नहीं होना चाहिए। वन वन वन, एक नेता में ही विश्वास, सारे नेता किनारे, एक नेता में ही ज्यादा विश्वास जब होने लगे तो डिक्टेटरशिप होगा। और मॉन्टेस्क्यू पढ़ेंगे हम लोग, हालांकि एथिक्स में भी बताया है, अगर आप एथिक्स भी करते हो, क्या कहता है मॉन्टेस्क्यू कि ह्यूमन नेचर में एक व्यक्ति प्रेम राजशाही की तरफ जाता है, मोनार्की की तरफ जाता है, तो फिर वो डिक्टेटर टाइप का हो जाएगा। मोनार्की में हमेशा डिक्टेटरशिप होती है, राजा जो कहेगा वही सब सही होने लगता है। तो जो वन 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 है, दिस इज नॉट फेयर, लेकिन ये इसमें छुपा हुआ है, इस पर ज्यादा चलने से ये होने लगेगा। अब इसको समझना भी है कि क्या भारत में ऐसा हो गया है? क्या भारत में नहीं हो सकता है ना। भारत की संस्कृति, भारत की परंपरा विभिन्नता में एकता की है। आलोचना हो जाएगी, कोई ना कोई निकलेगा सरदार दूसरा। इंदिरा जी के टाइम में इतना सिक्सटी सेवन से सेवेंटी सेवन तक शासन चला, जेपी मूवमेंट ने तहस नहस कर दिया। देखिए जनता फैमिली से निकली हुई पार्टियां क्या डोमिनेशन है, लगातार दो बार बहुमत लेकर आई पार्टी, वो जो गैर कांग्रेसी पार्टी है जिसका उद्भव ऐसे ही जगह से हुआ। अगर यहां से भी कोई अगर अति करेगा तो कल का दिन ऐसा नहीं होगा कि ऐसा ही रह जाएगा। भारत में उसका सिम्टम नहीं पाया जाता, ये बहुत चल नहीं पाएगा। भारत में डिक्टेटरशिप ज्यादा नहीं चलेगा। उसका कारण है लोगों का स्पिरिट है ना। जैसे ही देखोगे फैमिली में भी घर के पिताजी भी गुस्से वाले होते हैं तो बच्चे उनको किनारे कर लेते हैं, अच्छा अच्छा रुकिए आप रुकिए, हम अंकल से बात करने में, दूसरे से बात करने में बच्चे सामने आ जाते हैं, घर के गार्जियन को किनारे कर देते हैं। स्वभाव है ऐसा, पॉलिटिकल कल्चर एटीट्यूड पाया जाता है। हमारे देश में पॉसिबल नहीं है। लेकिन जहां पे एक ही रेस के लोग अधिक हों, उस रेस को बढ़ाने का बात करोगे, जहां कैथोलिक की संख्या ही हो ज्यादा, कैथोलिक के हितों की बात करोगे तो काम हो जाता है ना, ये बात है। और जो भी बहुत ही माइनर माइनॉरिटी है उसको मारपीट के भगाया जा सकता है, जो यहूदी को किया, तो ये INDIA में पॉसिबल नहीं है, इतना बड़ा पॉपुलेशन और ये है, इसीलिए ये नहीं कह सकते कि डिक्टेटरशिप कभी होगा।
या हो गया है। अब ये बात है कि जब बहुमत होता है तो पार्टी तो रहेगी ही पावरफुल, गांधी जी भी बोले हैं और ये बात सच भी है कि प्रधानमंत्री का राज हो जाता, वो कब नहीं था, इंदिरा जी के टाइम में नहीं था, आज ही कोई नया है। अरे इंदिरा जी ने तो जो किया है वो तो अभी कुछ हुआ ही नहीं है। ऐसा ऐसा एक्ट सब बना था, ऐसा ऐसा चीज हुआ था, कॉफी पोसा, कितना चीज पढ़ाया है अभी इधर, मीसा है, एसेंशियल सर्विसेज मेंटेनेंस एक्ट, तो ऐसे ही भगा देती थी। अभी तो कुछ नहीं हुआ है, वो छोड़ो। अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट दिया हुआ किसका है, ये सब जन्मदाता कौन है, है ना? तो वो यहाँ अभी कोई नया थोड़ी हो रहा है कुछ, ये थोड़ा हल्का ही है दबंग पार्ट टू में। पार्ट वन ज़्यादा है ना डेंजरस था, ज़्यादा कुछ वो था। पचहत्तर से सतहत्तर के बीच में कोई लिबर्टी के राइट नहीं थे, कुछ भी बोलोगे जेल जाओ, ठीक है, पक्ष में हो तो ऊपर पहुंचो, बहुत तरह का काम हुआ, राजनीति का अपराधीकरण और क्या क्या नहीं हुआ है इस देश ने, क्या नहीं देखा है। तो इसलिए वो कोई आइडियोलॉजी ये नहीं है कि आज फांसीवाद के मतलब हिटलर के वजह से ये विचारधारा आज यहाँ पे हो गई है या इस तरह की चीजें ऐसी हैं, इससे बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए। एक तो सिम्टम लेकिन ये है, लेकिन ये ज्यादा ठीक नहीं है होना। तो इसमें क्या है भाई, मीडिया, सिविल समाज और सबका प्रभाव बढ़ना चाहिए, है ही तो। देखिए ना, प्रदर्शन हो रहे हैं, न्यायपालिका की सक्रियता है, प्रदर्शन हो रहे हैं, मीडिया चलिए उतना विकासशील देशों की फ्री नहीं हो पाती है, फिर भी आलोचना तो करती है, कुछ तो मीडिया करती है ना, मानवाधिकार के भी संगठन है, ये सब का होना बहुत जरूरी है, तो इसका ध्यान रखना है। फिर जो दूसरा इंपैक्ट हो सकता है, जब भी आप राज्यवाद को बढ़ाओगे, सामाजिक व्यवस्थाएं पीछे और राज्य का शक्ति आगे, तो डिक्टेटरशिप डेवलप होता है। या फिर सरकार और राज्य का भेद समाप्त हो जाए, ठीक है, जैसे आपने सरकार बनाया तो सरकार बनाया मेजॉरिटी से, ठीक है, तो आपने बहुमत को खुश करने वाला काम भी किया, ये ठीक है, लेकिन राज्य में कौन है, माइनॉरिटी भी है, पिछड़े भी हैं, सब हैं, सबके हित के लिए करोगे ना। बिजली पानी हुक्का पानी नहीं बंद कर सकते सबका, उनका जीवन रोक नहीं सकते आप, उनका आइडियोलॉजी चाहे कुछ भी हो। लेकिन कई बार क्या होता है कि जब राज्य का काम हाँ सरकार करने लगे और सरकार क्या करेगी, हमेशा मेजॉरिटी का ध्यान रखे, ये फिर सही नहीं होता है, ये गलत है। फिर वो डिक्टेटरशिप की तरफ बढ़ेगा, फिर बहुसंख्यकों का अधिनायकवाद उससे डेवलप होता है। कुछ बात समझ में आ रहा है? अब इस आधार पे तीन सौ सत्तर की आलोचना हम कर सकते हैं कि कानूनन तो तीन सौ सत्तर का जो हटना जो किया वो ठीक है, सामाजिक व्यवस्थाओं से नहीं पूछे ना। अब धारा 144 लगा के अलगाववादियों को, है ना, उनको प्रिवेंशन डिटेंशन करके अगर आप ऐसा करते हैं तो नहीं, पहले पूछिए तो अच्छा होगा, ठीक है। रविन्द्रनाथ टैगोर को जोड़ सकते हैं जो कहते हैं कि भाई समाज भी महत्वपूर्ण है, सिर्फ राज्य का प्रभाव नहीं बढ़ना चाहिए, ऐसी चीजें, ठीक है। तो भारत में कभी भी समाज को बहुत पीछे नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आध्यात्मवादी समाज है, समाज चीजें जुड़ा हुआ है। तो इस नजर से भी देखेंगे ना तो क्या भारत में अधिनायक तंत्र कभी आ सकता है? तो कभी नहीं आएगा ऐसा, क्योंकि उस तरह का अप्रोच नहीं है, ठीक है। जर्मनी में आ गया क्योंकि समाज ही क्या था। अब ज-, जैसे ही देखो वन वन कब होता है, जब एक भाषा, एक प्रजाति, एक धर्म रहेगा तब। यहाँ ऐसा है, हिंदू जो कि धर्म है ही नहीं, मजहब है, Hindu is the way of life, है ना, और उसमें कितने तरह के डाइवर्सिटीज हैं, कुछ हो ही नहीं पाएगा कभी, इतना वो फोर्स बन ही नहीं पाएगा कि दूसरे को कोई मारने के लिए कभी खड़ा हो, कभी इस तरह का हो। इसलिए यहाँ कुछ भी नहीं होता है। यहाँ तो क्या-क्या नहीं किया जाता है तो भी कोई ध्यान ही नहीं देता है। आपको क-, क-, किसी देवी का कैसे कार्टून बनाना है बना दीजिए, कुछ करना है त्रिशूल में कुछ लगा दीजिए, कोई देखेगा ही नहीं, ध्यान ही नहीं देगा उस पर, है ना। तो इस तरह की जब व्यवस्थाएं हैं तो यहाँ पे संभावनाएं नहीं रहती हैं। धर्म का भी बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस करके लंबा नहीं चल पाएगा। चलिए मान लेते हैं कि भारत में, अ, राजनीति में जाति धर्म का इम्पैक्ट है। जाति का इम्पैक्ट करके आप तो पढ़ चुके हो सारा, आईजीपी में देखे हो, जाति का इम्पैक्ट करके क्या मिला? फिर आज कंफ्यूज हो गए कि नहीं? जाति जाति खेलते रहो, चुनाव हारते रहो। जाति आधारित आरक्षण के आंदोलन को तीन जगह पे हराया है सब अभी एक पार्टी ने, है ना, हरियाणा में पटेल मूवमेंट, गुजरात में। तो ख-, ऐसे ही एक दिन धर्म धर्म खेलने वाले भी ऐसे ही खेलते रहेंगे और नई पीढ़ी फेसबुक वाली जवान होगी, दस बीस साल में वोट ही नहीं देगी, जाओ करो बदमाशी, अपने आप साइड हो जाएगा। तो कुछ चीजें लोकतंत्र में अपने आप ठीक होती हैं। जैसे शरीर कुछ निगेटिव सेल बनाया तो पॉजिटिव सेल बना के उसको मारता है, कैंसर रोज होता है, रोज खत्म होता है। तो इसी तरीके की व्यवस्था INDIA में है, इसलिए कभी भी डिक्टेटर कभी नहीं बन पाएगा। तो इनसाइट मैं आपको दे रहा हूं कि अगर कभी प्रश्न को ट्विस्ट कर दिया कि फासीवाद से, अ, डिक्टेटरशिप बढ़ता है और क्या आज के भारत में आपको ऐसा सिम्टम दिख रहा है, तो उसको निगेट करने के लिए हमारे पास समझबूझ होना जरूरी हो जाता है, ठीक है। लिखिए।
मतलब
हाँ, फासीवाद में जैसे कर्तव्य पे बहुत ज्यादा बल दिया जाएगा, तो आज भी तो थोड़ा तो प्रोपगेट कर ही रहे ना कर्तव्य। जैसे जब भी देखो स्टेट जब अथॉरिटेटिव होगा तो कर्तव्य की याद दिलाता है। स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा कब हुई है? कर्तव्य आया कब भारत में? पचहत्तर से सतहत्तर के बीच में जब राष्ट्रीय आपात था, तो उसको बता सकते हैं कि ऐसा होता है सिम्टम, लेकिन हंड्रेड परसेंट नहीं चलेगा क्योंकि हमारे यहाँ कर्तव्य का बहुत वैल्यू नहीं है, है ना। हमारे यहाँ जो लिबर्टी के राइट्स हैं, फंडामेंटल राइट्स, वो अच्छे खासे हैं और उस पर अच्छा तवज्जो दिया जाता है, तो इस तरह की सिम्टम है नहीं।
ठीक है, लिखिए, एक टाइटल दे दीजिए अधिनायक तंत्र, और पॉइंट्स में लिखिए पहले। इसमें लोकतंत्र का विरोध किया जाता है, पॉइंट्स में पहले जाइए। दूसरा, राज्य को लोकतंत्र का विरोध किया जाता है। दूसरा, राज्य को समाज से अलग करके देखा जाता है। ठीक है। तीसरा, राज्य को, अगला पॉइंट, राज्य को अधिक अधिकार प्राप्त करने की संभावनाएँ रहती हैं, संभावनाएँ रहती हैं, और वह दायित्वों से मुक्ति, दायित्वों से मुक्ति, दायित्वों से मुक्ति प्राप्त करने वाला बन सकता है। नेक्स्ट, जब राज्य और सरकार में भेद कम होने लगे, जब राज्य और सरकार में भेद कम होने लगे और राज्य की शक्तियाँ, राज्य की शक्तियाँ सरकार में ही देखी जाने लगे तो अधिनायक तंत्र, डिक्टेटरशिप, अधिनायक तंत्र, अधिनायक तंत्र का, अधिनायक तंत्र का प्रभाव बढ़ता है, अधिनायक तंत्र का प्रभाव बढ़ता है। नेक्स्ट, अगला पॉइंट, जब राज्य को शरीर और व्यक्ति को कोशिका माना जाए, जब राज्य को शरीर और व्यक्ति को सेल, कोशिका माना जाए और व्यक्ति को कोशिका माना जाए तथा शरीर को बचाने के लिए कोशिका की कुर्बानी, शरीर को बचाने के लिए कोशिका की कुर्बानी पर बल दिया जाए तो बल दिया जाए तो अधिनायक तंत्र बढ़ता है। नेक्स्ट, जब किसी एक ही लोकप्रिय जन नेता का प्रभाव बढ़े, यह भी ठीक नहीं है। जब किसी एक ही लोकप्रिय जन नेता का प्रभाव बढ़े तो चुनौतियाँ उत्पन्न होती हैं। नेक्स्ट, अधिनायक तंत्र, अधिनायक तंत्र डिक्टेटरशिप का विकास तब होगा जब, विकास तब होगा जब सर्वहारा की कुर्बानी, सर्वहारा की कुर्बानी और पूंजीपति के हितों का संरक्षण अधिक होगा।
ठीक है, अब कल हम लोग पहले एग्जामिनेशन करेंगे इसका कि क्या भारत में डिक्टेटरशिप जैसे चीज़ें प्रोबेबल हैं, हो सकती हैं, मतलब फासिस्ट नेचर से कुछ डील होगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट आगे जाएंगे और आपका एक आंसर राइटिंग का भी अभी क्लास ऑर्गेनाइज करेंगे, है ना, पहले मे बी सैटरडे और संडे या फ्राइडे संडे ऐसा। फिर उसके बाद सब्जेक्ट में भी आंसर कैसे आए, लोक प्रशासन वालों को भी बोला है ज़्यादा काम का चीज़ पढ़ना है, उनको भी मैं बहुत कुछ दे सकता हूँ, जानबूझ के आलतू फालतू फैक्ट ना, आलतू फालतू चीज़ देता नहीं हूँ, बिल्कुल क्रिस्पी काम का चीज़। तो हमें आंसर लिखने लायक बनना है, ठीक है। तो एक तो पहले आंसर राइटिंग के लिए जनरल मतलब भाषा विज्ञान, वाक्य संग्रह कैसे हो, कैसे बनाए, एक तो उस नज़र से भी देखेंगे, फिर सब्जेक्ट के हिसाब से फिर मैं भी उस पर क्लासेस उसको रखूँगा, ठीक है, उसको देखते हैं आगे।